क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या दे रखा है, using elementary transformation find the inverse each of the matrix. हमें बहुत सारे क्वेश्चन दे रखे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है हमारे पास, ये मैट्रिक्स दे रखा है, इसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है बच्चों। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो इस मैट्रिक्स को लिख लो, A is equal to this matrix one minus one two three, ये मैट्रिक्स दे रखी है हमें, हमें इसका निकालना है इनवर्स। तो मैंने बताया था आपको क्या करना है, A is equal to I of A, A is equal to I of A. अब रख लो भाई, ए मैट्रिक्स क्या है, ये वाली लिख दो left hand side one minus one two और थ्री। भाई थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा इन ऑपरेशंस के ऊपर, ध्यान लगाओगे तो जो चैप्टर नंबर फोर है वो भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, अदरवाइज बच्चे ऑपरेशंस में अटके रहते हैं। मैं सिंपल ऑपरेशन बताऊंगा, थोड़ा ध्यान से करना है, कंसेप्ट समझना है, अपना माइंड स्ट्रॉन्ग करना है कि किस तरीके से ऑपरेशन लगा के हम रिजल्ट निकालेंगे। Is equal to identity matrix क्या है बच्चों, वन जीरो जीरो वन ये होती है, इनटू में हमने क्या रखना है, ए को एज it is रखना है। समझ में आ गई इतनी बात, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब बात आती है ऑपरेशंस की, उसमें आपको अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाने हैं। कैसे दौड़ाने हैं ध्यान से रखो। आपको क्या करना है, इस वाली मैट्रिक्स को वन जीरो जीरो वन में बदलना है, इस वाली को, लेफ्ट हैंड साइड वाली को। तो हम क्या करें कि कौन से ऑपरेशन लगाएं। सबसे पहले देखो ये हमारी आर वन रो है बच्चों, ये are to रो है, हमें लगाने हैं ऑपरेशन are to के ऊपर। Are to के ऊपर लगाएंगे क्योंकि ये तो ऑलरेडी वन है हमारा, इस पे तो लगाने की जरूरत नहीं है। Are to पे लगाओ, इस वाले एलिमेंट को मुझे जीरो बनाना है, तो जीरो कैसे बन सकता है, ध्यान से देखो। Are to रो के ऑपरेशन लगाएंगे हम, R two goes to R two minus two R one. क्या ऑपरेशन बना समझो ध्यान से, are to रो में से इसका डबल करके सब्ट्रैक्ट कर दो तो देखो क्या बनेगा। आर वन तो हमारी ऐसे की ऐसे रहेगी, one minus one. R two के ऊपर ऑपरेशन लगाया है हमने, ये are to रो है, पहला एलिमेंट क्या है टू, तो यहां पे क्या रखा जाएगा two minus two of R one क्या है हमारा वन, तो two into one two, two minus two क्या हो जाएगा जीरो। फिर हमें सेकंड वाले पे वो एलिमेंट पे चलना है, यहां पे क्या है हमारा थ्री, यहां पे थ्री रख लिया, माइनस यहां पे क्या है टू ऑफ आर वन की जगह minus one, minus minus plus हो जाएगा, थ्री और टू क्या हो गया बच्चों फाइव। बात आ गई समझ में, ठीक है। इनको आप रफ साइड भी कर सकते हो। उसके बाद इज इक्वल टू यही ऑपरेशन हमें इसके ऊपर भी लगाना है। पहली रो हमारी ऐसे की ऐसे रहेगी वन जीरो, इसके ऊपर लगा दो ऑपरेशन, यहां पे जीरो रखेंगे, zero minus two of one तो क्या आ जाएगा यहां पे माइनस टू आ जाएगा। फिर वन के ऊपर लगाएंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा one minus two of zero, तो ये आ जाएगा वन और इंटू में ए।
समझ में आई बात, क्लियर है? अभी कुछ दिक्कत लग रही है ऑपरेशंस में, दूसरे ऑपरेशन पे ध्यान देंगे। अब देखो बच्चों, मैंने आपको जो सेकंड पॉइंट बताया था ऑपरेशन का, वो बताया था कि हम किसी भी रो या कॉलम को, अब रो के ऑपरेशन लगा रहे हैं तो रो की ही बात करेंगे यहाँ पे, किसी भी रो को हम किसी भी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हैं। अब मुझे यहां पे बनाना है वन, तो वन कैसे बनेगा? इस पूरी रो को मैं फाइव से डिवाइड कर दूं, जीरो अपॉन फाइव जीरो रहेगा, फाइव अपॉन फाइव कर दूंगा तो वन बन जाएगा। बिल्कुल कर सकते हैं। तो क्या लगाएंगे यहाँ पे, ये हमारी कौन सी रो है, यहाँ पे आर टू रो, ये है हमारी are to रो। तो यहां पे क्या करेंगे, R two goes to R two by five, R two को क्या कर दिया हमने, फाइव से डिवाइड कर लिया। तो ये देखो हमारे पास क्या बन जाएगी, फर्स्ट रो तो एज इट इज रहेगी वन माइनस वन, इसको फाइव से डिवाइड किया जीरो, फाइव को फाइव से डिवाइड किया वन इज इक्वल टू, यहां पे क्या आ जाएगा हमारा वन जीरो, इसको भी फाइव से डिवाइड करेंगे पूरी रो को, माइनस का टू बाय फाइव, इसको भी फाइव से डिवाइड करेंगे वन बाय फाइव इंटू में ए। क्लियर हो गई बात। अब हमें क्या चाहिए, यहां पे जीरो चाहिए, इसको जीरो लाने के लिए क्या करेंगे हम, आर वन रो में are to को ऐड कर देंगे बस। तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा, आर वन रो के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे R one plus R two, इन दोनों रो को ऐड कर दो तो देखो क्या आएगा, वन में जीरो ऐड किया वन रहेगा, माइनस वन में वन ऐड किया जीरो रहेगा, are to को ऐसे की ऐसे लिख दो। यहां पे भी ऐसे ही करेंगे हम, आर वन में are to को ऐड करना है तो one minus two by five, क्या करेंगे one minus two by five, तो क्या बन गया थ्री बाई फाइव, जीरो में वन बाई फाइव ऐड करेंगे तो वन बाई फाइव, नीचे क्या है माइनस का टू बाई फाइव और वन बाई फाइव इंटू में ए। तो बच्चों अब ध्यान से देखो, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गई मेरे पास, तो ये जो आया है मेरे पास वो आ गया ए इनवर्स। तो A inverse is equal to क्या हो जाएगा मेरा, three by five one by five minus का two by five one by five, ये हो गया आंसर। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर ये ए इनवर्स हुआ कैसे। देखो ए को इस तरफ लेके आओ तो ए इनवर्स हो जाएगा, तो यहां पे क्या हो जाएगा मेरे पास, A inverse of identity matrix is equal to ये रिजल्ट, आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो ये है ही मेरी, तो A inverse is equal to क्या हो गया, ये रिजल्ट आ गया। बस ये काम करना था हमें। Using elementary transformation find the inverse of matrix. हमारे पास ये मैट्रिक्स दे रखी है, इसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है एलिमेंट्री ऑपरेशन से। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम, लेट इस मैट्रिक्स को मान लो A is equal to two one one one, ये मैट्रिक्स हमें दे रखी है। अब इसका क्या करना है, हमें इनवर्स बनाना है। इनवर्स के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है A is equal to I of A. पहली वीडियो में मैंने अच्छा से बताया था कि ये कैसे ऑपरेशंस करके हमारा इनवर्स फॉर्म करता है। अब यहां पे क्या करो, लेफ्ट साइड ए मैट्रिक्स है, रख दो भाई, Two one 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 is equal to identity matrix क्या होता है, वन जीरो जीरो वन और इनटू में ए। अब हमें क्या करना है, यहां पे ऑपरेशंस लगाने हैं इन दोनों मैट्रिक्स के ऊपर। जो ऑपरेशन यहां लगाएंगे वही ऑपरेशन यहां लगेगा। हमें इस मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना है, वन जीरो जीरो वन में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं इसको। सिंपल सा ऑपरेशन है। सबसे पहले हम क्या ऑपरेशन लगाएंगे यहां पे, बिल्कुल आसान सा operation, R one goes to R one minus R two. यहां पे मुझे वन चाहिए, तो अगर मैं इस रो में से इसको सब्ट्रैक्ट कर दूं तो यहां पे वन बन जाएगा या नहीं बन जाएगा। बस यही कर दिया हमने। आर वन के ऊपर ऑपरेशन लगाया है, मतलब इसमें से इसको घटाना है। टू में से वन गया वन, वन में से वन गया जीरो, are to हमारी ऐसे की ऐसे फिक्स रहेगी। Are to को हमने बिल्कुल नहीं छेड़ना है क्योंकि ऑपरेशन हमने बस आर वन पे लगाया था। Is equal to, इस तरफ आ जाओ, यहां पे आर वन में से are to को सब्ट्रैक्ट करना है, वन माइनस जीरो वन रहेगा, जीरो माइनस वन यहां पे क्या रहेगा, माइनस वन आ जाएगा। ये हमारा जीरो और वन रहेगा इंटू ए। हो गया काम। दूसरी बात, अब हमें यहां पे क्या चाहिए बच्चों, जीरो चाहिए, क्योंकि वन जीरो जीरो वन बनाना है तो यहां पे हमें जीरो चाहिए। जीरो कैसे आएगा, अगर मैं इस रो में से ऊपर वाली को सब्ट्रैक्ट कर दूं, बिल्कुल simple operation, R two goes to R two minus R one. R two पे ऑपरेशन लगाया है मतलब are to में से आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो क्या आएगा हमारे पास यहां पे, ध्यान से देख लो, वन में से वन गया जीरो, जीरो में से वन गया, हमारा क्या रह जाएगा, ए, वन, इस पे देखो ध्यान से, सॉरी आर वन पे तो लगाना ही नहीं है, ये वन जीरो रहेगा हमारा। वन में से वन गया जीरो, वन में से जीरो गया वन, is equal to, यहां पे आ जाओ। अब पहली रो हमारी ऐसी की ऐसे, one minus one, zero minus one करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा minus one, one minus of minus one करेंगे तो क्या बन जाएगा टू, इन टू में ए। तो हमारा इनवर्स क्या आ गया, A inverse is equal to क्या आ गया, वन माइनस वन माइनस वन और टू। ये हमारा क्या हो गया आंसर। इस तरीके से हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है। Using elementary transformation find the inverse of each of the matrices. हमें यहां पे एक मैट्रिक्स दे रखी है, इसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है यूजिंग एलिमेंट्री ऑपरेशंस। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी मैट्रिक्स दे रखी है उसको आपको किसी एक वेरिएबल के इक्वल मान लेना है। ए मैट्रिक्स मान लिया हमने, क्या है वन थ्री टू सेवन, ये मैट्रिक्स दे रखी है हमें। अब इसका इनवर्स निकालना है बच्चों हमें। इनवर्स कैसे निकलता है हमारा, सिंपल सा फॉर्मूला है, A is equal to I of A.
ए मैट्रिक्स क्या है जो भी दे रखी है हम रख लेंगे यहां पे one three two seven is equal to identity matrix क्या होती है one zero zero one into में ए। ये मैट्रिक्स हो गई हमारे पास। अब इसके ऊपर हमें ऑपरेशंस लगाने हैं लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड कि हमारी ये वाली मैट्रिक्स जो है वन जीरो जीरो वन बन जाए। इस तरीके के ऑपरेशन लगाने हैं हमें। तो क्या ऑपरेशन लगेगा, सबसे पहले सिंपल सा ऑपरेशन दिख रहा है मुझे सेकंड रो पे, R two goes to R two minus two R one. क्या किया है मैंने, R two goes to R two minus two R one किया है। मतलब अगर मैं ऊपर वाली रो का डबल करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं, देखो इसका डबल करूंगा तो ये टू हो गया, टू में से टू गया तो यहां पे जीरो बन जाएगा, बन रहा है ना इजिली। तो बस यही ऑपरेशन लगा देना है हमें, एक एक एलिमेंट को पकड़ के चलना है। तो क्या लगेगा यहां पे, अब ऑपरेशन are to पे लग रहा है तो आर वन को हम बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, वो वैसे की वैसे रहेगी। Are to पे ऑपरेशन लगाओ, are to का रिजल्ट क्या आएगा, are to की वैल्यू देखो क्या है यहाँ पे two minus two of R one की वैल्यू क्या है वन, तो टू माइनस टू क्या आ गया जीरो। फिर इसके ऊपर आ जाओ, ये क्या है seven minus two of R one की वैल्यू क्या है अब इसके ऊपर थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सेवन में से सिक्स गया वन आ गया, आ गया या नहीं आ गया। अब इधर आ जाओ, फर्स्ट रो हमारी ऐसे की ऐसे रहेगी वन जीरो, हमें ऑपरेशन लगाना है नीचे वाली पे, are to में से twice of R one, zero minus two of one करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, यहां पे वन माइनस जीरो करेंगे तो वन ही रहेगा इनटू में ए। ये बन गया मेरे पास। अब हमें क्या करना है बच्चों, इसको जीरो करना है। इसको जीरो कैसे कर सकता हूं मैं, इस वाली रो को तीन से मल्टीप्लाई, थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। ये कौन सी रो है, फर्स्ट रो, तो ऑपरेशन लगेगा हमारा आर वन के ऊपर, R one goes to R one. ये चीज ध्यान रखना, जो यहां पे रो आ गई वही रो यहां पे आएगी। माइनस क्या करना है, thrice of R two, R two को थ्री से मल्टीप्लाई करके ऊपर वाली में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, बस बन गया काम। देखो क्या बन गया, ये हमारा क्या है, आर वन पे लगा रहे हैं वन माइनस ऑफ, देखो यहां पे R one minus three R two है ना, R one minus three R two, R one की वैल्यू क्या है one minus three into R two की वैल्यू क्या है zero, three into zero zero, one में से जीरो गया वन ही रहेगा। फिर इसके ऊपर आ जाओ, यहां पे क्या है three minus three of R two की वैल्यू क्या है वन, थ्री में से थ्री गया जीरो बन गया। नीचे वाली रो ऐसे की ऐसे, ऊपर वाली इस पे भी लगाओ भाई, यहां पे क्या है हमारा वन, तो one minus three of R two की वैल्यू क्या है माइनस टू, तो क्या बन गया माइनस टू और थ्री सिक्स हो गया, सिक्स और वन क्या आ गया हमारा यहां पे सेवन बन जाएगा। फिर क्या बन जाएगा माइनस थ्री, फिर नीचे वाली रो हमारी एज it is रहेगी माइनस टू और वन इंटू में ए।
ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गई, I is equal to ये बन गया मेरे पास इनवर्स। ये जो वैल्यू आई है seven minus three minus two और वन, क्योंकि ए को इस तरफ लेके आऊंगा मैं, ए इनवर्स हो गया। तो A inverse is equal to क्या आ गया मेरे पास result, seven minus three minus two और वन। भाई थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा इन क्वेश्चंस पे, तभी होंगे ये। Using elementary transformation find the inverse of each of the matrices. हमें ये मैट्रिक्स दे रखी है, हमें इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करो, जो भी हमें मैट्रिक्स दे रखी है उसको ए के इक्वल मान लो। क्या है टू थ्री फाइव सेवन, और इनवर्स क्या होता है हमारा, बिल्कुल सिंपल है, A is equal to I of A. ये हमें फॉर्मूला लगाना है एक तरीके का। ए मैट्रिक्स क्या है हमारी, पुट कर लो भाई, two three five seven is equal to identity matrix two by two की है तो वन जीरो जीरो वन और इनटू में ए। अब हमें यहां पे ऑपरेशन लगाना है left hand side right hand side, और ऑपरेशन लगा के इसको हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स बना देना है, वन जीरो जीरो वन बनाना है। तो कैसे लगाएंगे ऑपरेशन, ध्यान से देखो। सबसे पहले हमें इसको बनाना है वन जीरो जीरो वन, ये चीज माइंड में रखो बस। कैसे बने, सबसे पहले देखो ये are to रो है हमारी, अगर इसमें से मैं ऊपर वाली का डबल करके सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरे पास कुछ ना कुछ वन की फॉर्म में आएगा। मेन चीज ये ध्यान रखना को इनको सबको वन या जीरो की फॉर्म में लेके आने की, अपने आप क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहां पे देखो ये सेकंड रो है तो मैं ऑपरेशन लगाता हूं, R two goes to R two minus twice of R one, ऊपर वाली को डबल करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं। तो देखते हैं क्या बनता है हमारा। पहली रो हमारी ऐसे की ऐसे रहेगी टू और थ्री, नीचे वाली पे आ जाओ, five minus twice of two, five minus four क्या हो जाएगा वन। यहां पे भी क्या आ जाएगा seven minus twice of R one क्या है थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सेवन में से सिक्स गया वन, ये बन गया मेरे पास two three one one. Same operation हम लगा देंगे यहां पे राइट हैंड साइड पे, ऊपर वन जीरो रहेगा, नीचे आ जाओ जीरो माइनस ऑफ टू तो ये माइनस टू बन गया और ये हमारा वन ही रहेगा इनटू में ए। एक ऑपरेशन हो गया हमारा खत्म। देखो बड़ी सी टर्म थी, छोटी सी बन गई, वन वन की फॉर्म में आ गई। अब थोड़ा इजी हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसको वन बनाना है। वन बनाने के लिए क्या करूंगा मैं, आर वन में से are to को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। तो यहां पे क्या करेंगे हम, R one goes to R one minus R two. तो देखो क्या बनेगा हमारा यहां पे, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, टू माइनस वन करेंगे क्या आ गया वन, थ्री माइनस वन करेंगे टू, नीचे वन वन। सेम ऑपरेशन यहां लगा दो, वन में से माइनस टू करेंगे तो क्या बन गया बच्चों थ्री, जीरो में से वन किया तो माइनस वन, और नीचे वाली रो हमारी ऐसे की ऐसे।
ये बन गया। अब इसके बाद और क्या कर सकते हैं हम, क्या ऑपरेशन लगाएं कि हमारा यहां पे क्या बन जाए, ये वन जीरो जीरो वन बन जाए। इसको जीरो बनाना है हमें, तो क्या करेंगे, ये कौन सी रो है, सेकंड रो है, इसमें से ऊपर वाली को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो R two goes to R two minus R one. Second row पे लगाना है तो ऊपर वाली हमारी फिक्स रहेगी वन टू, फिर one minus one zero, one minus two minus one is equal to, यहां पे देखो क्या आ जाएगा, ऊपर तो थ्री माइनस वन, सेकंड वाली रो पे ऑपरेशन लगाना है, minus two of minus three करेंगे minus five, one minus of minus one करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा टू हो जाएगा, इनटू में ए, ये बन गया। अब हमें और क्या करना है भाई, यहां पे तो हमें प्लस वन बनाना है, यहां जीरो बनाना है। कैसे करें हम, अगर मैं इस रो को डबल करके इसमें ऐड कर दूं तो टू माइनस टू यहां जीरो बन जाएगा ना, बिल्कुल बन रहा है, देखो ध्यान से, ये फर्स्ट रो है, R one goes to R one plus में ट्वाइस ऑफ आर टू, इस पे ध्यान नहीं देना है, ये कुछ भी बनता रहे, हमें इस पे ध्यान देना है। अगर ऊपर वाली रो में इसका डबल करके ऐड कर दूं तो टू माइनस ऑफ टू जीरो बन जाएगा ना, बस यही कर देना है। One minus of twice of zero करेंगे तो ये तो वन ही रहेगा। यहां पे देखो आर वन की जगह मैंने टू पुट किया, यहां पे प्लस में टू ऑफ are to की जगह माइनस वन, तो टू माइनस टू क्या हो गया जीरो, और नीचे वाली रो ऐसे की ऐसे। इधर देख लो अब ऑपरेशन लगा के क्या बनेगा, आर वन क्या है हमारा थ्री प्लस में twice of minus five, minus five two जा क्या हो गया माइनस टेन, टेन में से थ्री गया तो हमारा यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का सेवन, फिर यहां पे आ जाएगा मेरा थ्री और यहां पे आ जाएगा माइनस फाइव और ये आ जाएगा मेरे पास टू इंटू में ए। ठीक है, अब हमें लास्ट स्टेप बच गया, वन जीरो जीरो वन चाहिए, यहां पे क्या है हमारा माइनस है, कौन सी रो में है सेकंड रो में, तो इसको क्या कर देंगे हम R two goes to minus of R two, second वाली रो की क्या कर दो साइन चेंज कर दो, अपने घर का राज है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। वन जीरो जीरो वन हो गया, इधर आ जाओ, first row minus seven three थी, ये क्या हो जाएगा प्लस का फाइव माइनस का टू इंटू में ए, तो A inverse is equal to किसके आ गया मेरा ये वाला matrix minus seven three five और minus two. This is the answer. Using elementary transformation find the inverse of each of the matrices. हमें यहां पे एक मैट्रिक्स दे रखी है, इसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है एलिमेंट्री ऑपरेशन से। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेट इस मैट्रिक्स को हम ए से डिनोट कर लेते हैं, ए मैट्रिक्स मान लिया, नामकरण कर लिया हमने इसका टू वन सेवन फोर।
अब हमें क्या करना है इनवर्स निकालने के लिए, हमें अपना फॉर्मूला यूज करना है A is equal to I of A. बस ये एक सिंपल सा फॉर्मूला है जिसको यूज करते हुए हम अपना एलिमेंट्री ऑपरेशन परफॉर्म करके इनवर्स निकाल लेंगे। ए क्या है, A matrix two one seven four is equal to I क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो one और इनटू में ए। अब इसके ऊपर ऑपरेशन लगाना है हमें left hand side, use right hand side पे भी होगी। मेन काम क्या है हमारा, इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना, वन जीरो जीरो वन में कन्वर्ट करना, उसको कन्वर्ट कर लेंगे हम। कैसे करेंगे ध्यान से देखो। अगर बच्चों मैं यहां पे सेकंड वाली रो पे ऑपरेशन लगाता हूं, ऊपर वाली को तीन से गुना करके थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स करूंगा तो वन बनेगा मेरा, तो वन की फॉर्म में वन जीरो की फॉर्म में ही लेके आना है हमें। तो यहां पे क्या लगाएंगे हम, R two goes to R two minus three R one. अच्छा एक चीज और, रटने नहीं है ये ऑपरेशन आपको, आप अपना दिमाग लगा के ऑपरेशन लगाने स्टार्ट करोगे ना, पांच सात क्वेश्चन में उलझन होगी, डिफिकल्टी लगेगी, बट मैं ये मानता हूं कि आपको सीख सीख मिलेगी कि ऑपरेशंस कैसे लगाने होते हैं। ये ऑपरेशंस थोड़ा हिंट देने के लिए किस तरीके से करने हैं। कोई भी ऑपरेशन आप अपने परफॉर्म करके कर सकते हो। स्टार्टिंग में लेंथी क्वेश्चन बनेगा आपका, दस ऑपरेशन लगा के करोगे, फिर आपको समझ आने लग जाएगी कि छोटे ऑपरेशन कैसे लगेंगे। तो यहां पे देखो हमने क्या किया, R two goes to R two minus three R one. R two के ऊपर ऑपरेशन लगाना तो फर्स्ट रो को हम ऐसे की ऐसे लिख देंगे। यहां पे क्या हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर हमने क्या करना है यहां पे फोर माइनस थ्री ऑफ वन, तो यहां पे क्या आ जाएगा वन इज इक्वल टू, इस तरफ भी ऑपरेशन लगाएंगे, ये क्या हो जाएगा वन जीरो ऐसे के ऐसे, ये आ जाएगा माइनस थ्री और ये वन। अब देखो ये सिंपल सा बन गया ना टू वन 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 की फॉर्म में। इसको अब वन जीरो जीरो वन बनाना बिल्कुल आसान है। यहां पे अब क्या करेंगे हम, आर वन पे ऑपरेशन लगाएंगे इस वाली पे, are to को सब्ट्रैक्ट कर देंगे उसमें से, R one minus R two, क्योंकि टू माइनस वन करेंगे या वन बन जाएगा, बनाना तो वन ही है ना हमें। तो बस देखते हैं क्या बना, two minus one one, one minus one zero, नीचे वन वन। सेम यहां पे वन माइनस ऑफ माइनस थ्री करेंगे, यहां पे फोर, और यहां पे जीरो माइनस वन करेंगे माइनस वन, नीचे माइनस थ्री और वन इंटू ए। अब यहां पे क्या चाहिए मुझे, जीरो चाहिए। जीरो कैसे बनेगा, अगर इस रो में इसको सब्ट्रैक्ट कर दूं, ये कौन सी रो आर टू, तो यहां पे क्या करूंगा मैं, R two goes to R two minus R one, R two में से पहली रो को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या बन गया, one zero as it is, one minus one zero, one minus zero one. यहां पे आ जाओ, फोर माइनस वन ऐसे की ऐसे, माइनस थ्री ऑफ माइनस फोर करेंगे तो क्या आ गया, माइनस का seven, one minus of minus one करेंगे तो टू आ गया, इंटू में ए। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगी, ए को इस तरफ लेके आएंगे, A inverse is equal to four minus one minus seven two, तो ये आ गया मेरे पास इनवर्स। तो A inverse is equal to हो गया बच्चों four minus one minus seven two, ये आंसर आ गया। Using elementary transformation find the inverse of matrix. Elementary operations लगा के हमें इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। बिल्कुल सिंपल स्टेप्स बताऊंगा, जो सबसे इजी ऑपरेशंस है वो मैं आपको यहां पे दिखाऊंगा सभी क्वेश्चंस में, तो बड़े ध्यान से करना है, प्रैक्टिस आपको खुद भी करनी है। ये हमने ए मैट्रिक्स मान ली, A is equal to two five one three. अब हमें पता है इनवर्स निकालते टाइम हमें क्या करना है, A is equal to I of A लेके चलना है। ये क्यों लेके चलते हैं मैंने इंट्रोडक्शन में बताया हुआ है। ए मैट्रिक्स क्या है हमारे पास, two five one three is equal to identity matrix क्या होगी, वन जीरो जीरो वन और इनटू में ए हमारा फिक्स रहेगा क्योंकि इसका हमें इनवर्स बनाना है। अब यहां पे क्या करना है, आपको एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगाने हैं और इसको, इस वाली मैट्रिक्स को आपको वन जीरो जीरो वन की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले सिंपल सा ऑपरेशन मुझे नजर आ रहा है फर्स्ट रो पे। अगर मैं टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करता हूं, यहां पर वन बन रहा है, तो ये हमारी फर्स्ट रो है। आर वन पे ऑपरेशन लगाया, क्या ऑपरेशन, आर वन में से are to को मैंने सब्ट्रैक्ट कर दिया, बस और कुछ नहीं किया। तो क्या बन गया हमारा, टू माइनस वन किया वन, फाइव माइनस थ्री किया टू, नीचे वाली फिक्स क्योंकि उस पर कोई ऑपरेशन नहीं लगाया हमने। वन माइनस जीरो वन रहेगा, zero minus one minus one हो गया, ये जीरो वन हो गया, इनटू में ए। एक ऑपरेशन हमारा खत्म हो चुका, क्लियर हो गई बात। उसके बाद हमें और क्या नजर आ रहा है, यहां पे जीरो बनाना है। अब मैं क्या करूं, इस वाली रो में से पहली को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या हो जाएगा, are to के ऊपर operation R two minus R one कर दूं मैं, देखो क्या बनेगा, सिंपल से ऑपरेशन, वन ऊपर वाली row fix, one minus one zero, three minus two one is equal to, यहां पे क्या हो जाएगा, वन माइनस वन फिक्स, जीरो में से वन गया minus one, one minus of minus one क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, इनटू में ए। बन गई बात। अब यहां पे मुझे क्या चाहिए बच्चों, जीरो चाहिए। जीरो कैसे बनेगा, सेकंड वाली रो का डबल करके ऊपर वाली में क्या कर दूं, सब्ट्रैक्ट कर दूं, बस काम हो गया। R one goes to R one minus two R two कर दूं, इसको डबल करके इसका डबल करूंगा टू बनेगा, टू में से टू सब्ट्रैक्ट होगा तभी तो ये जीरो बनेगा, बस। तो क्या बन गया यहां पे, आर वन पे ऑपरेशन लगाया, वन माइनस जीरो का ट्वाइस तो वन ही रहेगा, टू माइनस टू जीरो हो गया, ये हमारी फिक्स। इस तरफ आ जाओ, यहां पे वन माइनस ट्वाइस ऑफ वन तो ये कितना हो जाएगा बच्चों हमारा थ्री, यहां पे क्या हो जाएगा माइनस फाइव और ये क्या रहेगा माइनस वन और टू इंटू ए। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, इसको इस तरफ लेके आएंगे तो A inverse is equal to three minus five minus one और टू। तो ए इनवर्स जो आ गया मेरे पास वो क्या आ गया, three minus five minus one और two. This is the answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें जो मैट्रिक्स गिवन है उसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है एलिमेंट्री ऑपरेशंस परफॉर्म करके। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन।
सबसे पहले आपको पता है जो भी हमें मैट्रिक्स दे रखी है उसको हम किसी ए मैट्रिक्स से हम इसको एज्यूम कर लेते हैं, ए बी सी डी जो भी आपका दिल करे वो मान लिया। हमें क्या दे रखा है, थ्री वन फाइव और टू दे रखी है। नेक्स्ट जो हमारा मेथड होता है, जो हम फॉर्मूला यूज करते हैं इनवर्स फाइंड आउट करने के लिए, वो क्या होता है, A is equal to I of A. अब ये फॉर्मूला क्यों यूज करते हैं हम, किस तरीके से इससे इसका इनवर्स निकलता है, वो मैंने इंट्रोडक्शन के अंदर अच्छे से समझा रखा है, वो वीडियो भी जरूर देखना एक बार। अब यहां पे क्या है, ए मैट्रिक्स क्या है हमारी लेफ्ट हैंड साइड में थ्री वन फाइव टू। आई क्या होता है हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्या वैल्यू होगी, ये टू बाई टू की है तो वन जीरो जीरो वन होगी, और इनटू में क्या होगा हमारा ए। अब हमें क्या करना होता है बच्चों, यहां पे ऑपरेशन लगाने होते हैं हमें, रोज या कॉलम पे किसी एक पे लेके चलेंगे, या तो रो ऑपरेशन लगाएंगे हम या कॉलम ऑपरेशन लगाएंगे, और जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड की मैट्रिसेज है उसको हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, ये काम करना है। तो यहां पे सबसे पहले ऑपरेशन क्या नजर आ रहा है मुझे, यहां पे देखो मेरे पास थ्री है, ये फाइव है। अगर मैं इस रो का डबल करके ऊपर वाली रो को डबल कर दूं, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, सिक्स में से फाइव सब्ट्रैक्ट करूंगा यहां वन बन जाएगा, तो ये ऑपरेशन लगा सकता हूं मैं। ये कौन सी रो है, फर्स्ट रो, तो ऑपरेशन लगेगा आर वन के ऊपर। क्या ऑपरेशन लगेगा हमारा, ट्वाइस ऑफ आर वन करके हम क्या कर दे, are to उसमें से सब्ट्रैक्ट कर ले। तो देखो थ्री का डबल क्या हो गया बच्चों, सिक्स, सिक्स में से फाइव गया, यहां पे आ जाएगा वन, वन का डबल कितना हो गया टू, टू में से टू गया जीरो। सेकंड वाली रो हमारी एज इट इज रहेगी, is equal to same operation हम राइट हैंड साइड पे लगाएंगे। यहां पे वन है, वन का डबल किया टू, टू माइनस जीरो क्या हो जाएगा टू, यहां पे जीरो का डबल किया two minus ओ zero into two zero minus one, तो ये आ गया माइनस का वन। नीचे हमारी सेकंड रो हमारी एज इट इज रहेगी, इनटू में ए। इतना काम हो गया। अब कौन सा ऑपरेशन लगाना चाहिए हमें, यहां पे क्या बनाना है, वन, यहां पे जीरो बनाना है, क्योंकि यही तो बनाना है हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो one, यहां पे जीरो होना चाहिए। जीरो कैसे आएगा, अगर फर्स्ट वाली रो को मैं फाइव से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं, ये कौन सी रो है, फर्स्ट, फर्स्ट को फाइव से मल्टीप्लाई करना है और are to में से सब्ट्रैक्ट करना है, तो ऑपरेशन कौन सी रो पे लगेगा, सेकंड पे। तो हम क्या लगाएंगे बच्चों, R two goes to R two minus five of R one, बस सिंपल है। तो देखो हमारे पास मैट्रिक्स क्या बनेगी, ध्यान से देख लो। यहां पे क्या है हमारी फर्स्ट रो तो एज इट इज रहेगी वन जीरो, इसमें क्या हो जाएगा फाइव माइनस फाइव ऑफ वन, तो क्या हो गया जीरो। यहां पे टू माइनस फाइव ऑफ जीरो क्या हो जाएगा, ये टू का टू रहेगा, is equal to right hand side पे आ जाओ, two minus one first row as it is, इसमें क्या करेंगे हम जीरो माइनस फाइव ऑफ टू क्या हो गया माइनस टेन हो गया, तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास माइनस का टेन, और यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास सिक्स इनटू में ए।
इतना काम फिनिश हो गया। अब लास्ट काम बचा है हमें, यहाँ पे इसको वन बनाना है। वन बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये कौन सी रो है, आर टू रो, इसको टू से डिवाइड कर दूं बस। तो यहाँ पे क्या कर देंगे हम, R two goes to, R two के ऊपर ऑपरेशन लगाया है, R two divided by two कर लेंगे। तो क्या बना देखो बच्चों ध्यान से, first row as it is one zero, ये क्या बन गया zero one is equal to, इस साइड भी यही ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, टू माइनस वन, इसको टू से डिवाइड किया माइनस फाइव, इसको टू से डिवाइड किया थ्री इंटू ए। ये क्या बन गया identity matrix is equal to ये matrix two minus one minus five और थ्री, ये ए है जो इस साइड आएगा तो बच्चों क्या हो जाएगा हमारा ए इनवर्स। तो हमारे पास ए इनवर्स किसके इक्वल आ गया, ये हमारे पास रिजल्ट आ गया two minus one minus five और three. This is the answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें एक मैट्रिक्स दे रखी है, इसके ऊपर एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन या ऑपरेशंस लगा के हमें इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करते हैं हम इनवर्स, चलो देखते हैं सॉल्यूशन इसका। सबसे पहले क्या करेंगे, जो भी हमें मैट्रिक्स दे रखी है उसको हम किसी वेरिएबल के इक्वल मान लेते हैं। इसको मान लिया ए मैट्रिक्स। एलिमेंट्स क्या क्या है हमारे, फोर फाइव थ्री और four. This is the given matrix, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसका इनवर्स निकालना है। इनवर्स निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, हम जो रूल यूज करते हैं, जो मेथड है हमारा, A is equal to I of A. A क्या है हमारी गिवन मैट्रिक्स, तो लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगी four five three four is equal to I क्या आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्या होती है आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो one, क्योंकि ये टू बाई टू की मैट्रिक्स है इसलिए टू बाई टू की ही हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स लेंगे, और इनटू में क्या रहेगा हमारा ए। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, हमें इनके ऊपर ऑपरेशंस लगाने हैं रोज या कॉलम के ऊपर। एक पर्टिकुलर ऑपरेशन लगाएंगे, या तो रो के ऑपरेशन लगाएंगे या कॉलम के, दोनों को मिक्सअप नहीं करेंगे क्वेश्चन में। एक मैं बार बार बोल रहा हूं, बच्चे गड़बड़ कर जाते हैं। या तो सारे ऑपरेशन रो पे लगाओ या सारे ऑपरेशन कॉलम पे लगाओ, और हमें लेफ्ट हैंड साइड को आइडेंटिटी बना लेना है। जब भी ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल आ जाए तो ये जो वैल्यू आएगी चेंज होके वो हमारा इनवर्स हो जाएगा। तो ध्यान से देखो, यहाँ पे सिंपल सा ऑपरेशन नजर आ रहा है बच्चों मुझे, यहाँ पे वन जीरो जीरो वन बनाना है। अगर ये हमारी फर्स्ट रो है, फर्स्ट रो में से अगर मैं सेकंड रो सब्ट्रैक्ट कर दूं तो ऊपर वन बनेगा। बस यही काम करना है। आर वन पे ऑपरेशन लगा रहे हैं क्या, R one minus R two करके, तो क्या बन जाएगा हमारे पास यहाँ पे four minus three one, five minus four one, second row हमारी फिक्स रहेगी is equal to one minus zero one, zero minus one minus one, नीचे जीरो और वन इंटू में ए। बात क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये हमारे पास आ गया। उसके बाद हम क्या ऑपरेशन लगाएं ये सोचना है हमें। यहां पे देखो बच्चों, हमें जीरो बनाना है। जीरो कैसे बनेगा, इसको जीरो बनाने के लिए ऊपर वाली रो को मैं अगर तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, थ्री से, और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो जीरो बन जाएगा। देखो ये सेकंड रो पे ऑपरेशन लगाएंगे, R two goes to R two minus three R one. पहली रो को थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो देखो क्या बन गया मेरे पास, पहली रो एज इट इज रहेगी one one, three minus of three क्या हो जाएगा जीरो, फोर माइनस थ्री क्या हो जाएगा वन इज इक्वल टू, इस साइड भी सेम ऑपरेशन लगाएंगे, वन माइनस वन ऐसे के ऐसे, यहाँ पे जीरो माइनस ऑफ थ्री करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस का थ्री, और यहाँ पे one minus of minus one करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा one minus of minus three हो जाएगा। तो ये आ गया मेरे पास फोर इंटू ए, ठीक है ना। देखो यहाँ पे क्या किया इस वाले में, यहाँ पे वन पुट किया मैंने R two, one minus three of minus one, तो वन प्लस थ्री क्या हो गया फोर। अब यहां पे मुझे चाहिए जीरो, जीरो बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आर वन रो को जीरो बनाना है मुझे यहां पे, तो क्या करेंगे आर वन पे ऑपरेशन करना क्या है, आर वन में से are to को सब्ट्रैक्ट कर लो, करो भाई, वन माइनस जीरो वन रहेगा, वन माइनस वन जीरो हो गया, ये zero one as it is. Same यहां पे one minus of minus three करेंगे तो क्या बन गया फोर, यहाँ पे minus one of minus four करेंगे तो माइनस का फाइव, नीचे रह गया माइनस थ्री और फोर इंटू ए। ये आगे आइडेंटिटी Matrix, ए इस तरफ आएगा तो A inverse is equal to क्या आ गया मेरे पास four minus five minus three और फोर, तो A inverse is equal to किसके आ गया बच्चों मेरा four minus five minus three और फोर। क्लियर है, ये आ गया मेरे पास answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें ऑपरेशंस परफॉर्म करते हुए इनवर्स फाइंड आउट करना है अपनी गिवन Matrix का। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, गिवन Matrix को एज्यूम कर लेंगे A is equal to three ten two seven. Next जो स्टेप होता है हमारा इनवर्स फाइंड आउट करने का वो क्या होता है, A is equal to I of A. A क्या है गिवन Matrix, पुट कर लेंगे थ्री टेन टू सेवन। आई क्या होता है हमारी आइडेंटिटी Matrix one zero zero one, into में ए को रखेंगे फिक्स राइट हैंड साइड वाले को, क्योंकि इससे हमारा इनवर्स निकलेगा। ठीक है, अब यहां पे हमें क्या करना है, ऑपरेशंस लगाने हैं। ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है, दोनों तरफ ऑपरेशंस लगते चलेंगे हमारे। इसको हमें क्या बनाना है बच्चों, वन जीरो जीरो वन बनाना है। इसको वन बनाने के लिए मुझे क्या ऑपरेशन लगाना पड़ेगा, अगर मैं आर वन में से are to को सब्ट्रैक्ट कर दूं, सिंपल सा ऑपरेशन है, आर वन पे ऑपरेशन लगाऊं R one minus R two करके, क्या बन जाएगा three minus two one, ten minus seven three, second row हमारी फिक्स। ठीक है, यहां पे आ जाओ, one minus zero one, zero minus one minus one zero one into में ए। क्लियर हो गई बात, आ गया फर्स्ट। उसके बाद हम क्या ऑपरेशन लगाएं यहां पे, ध्यान से देखो, हम क्या करें यहां पे, इसको जीरो बनाना है बच्चों, इसको क्या करना है हमें जीरो बनाना है। जीरो बनाना है तो हम क्या करेंगे यहां पे, इसका डबल करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Are to के ऊपर operation, R two minus twice of R one. अब ट्वाइस ऑफ आर वन करेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, ऑपरेशन लग रहा है आर टू पे, तो आर वन रो को तो रखो फिक्स वन थ्री, इसके ऊपर आ जाओ, टू माइनस ऑफ टू करेंगे zero, seven minus of double इसका करेंगे थ्री टू जा सिक्स, सेवन में माइनस सिक्स क्या हो जाएगा one is equal to, right hand side पे क्या आ जाएगा यहाँ पे वन और माइनस वन फिक्स, यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरा zero minus of two R one minus two हो जाएगा और ये बन जाएगा थ्री इंटू ए। अब इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, ये कौन सी रो में है, फर्स्ट रो में, तो आर वन पे ऑपरेशन, आर वन में से क्या घटाएं हम, ये जीरो बन जाए, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके थ्री आर टू कर दो। हमें इधर वालों पे कोई ध्यान नहीं देना, ये कुछ भी बनते रहे, हमें इसको आइडेंटिटी बनाना है बस। क्या बनेगा देखो, आर वन पे ऑपरेशन लगाया, वन माइनस ऑफ जीरो का थ्राइस करेंगे वन ही रहेगा, ये थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा जीरो, ये zero one is equal to, right hand side पे आ जाओ, यहाँ पे क्या बन जाएगा ये हमारा one minus three into minus two, ये सेवन हो गया हमारा, तो यहाँ पे आ गया सेवन, यहाँ पे बन जाएगा माइनस का टेन और ये आ जाएगा माइनस का टू और थ्री एज इट इज। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया, ए को इस तरफ लेके आएंगे, A inverse is equal to क्या आ गया seven minus ten minus two और थ्री, तो ए इनवर्स जो आ गया मेरा वो ये आ गया seven minus ten minus two और three. This is the answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें जो गिवन मैट्रिक्स है उसका ऑपरेशंस लगा के ट्रांसफॉर्मेशन करके इनवर्स फाइंड आउट करना है, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं इसका ऑपरेशंस। सबसे पहले क्या करेंगे हम इसको एज्यूम कर लेंगे ए मैट्रिक्स क्या है three minus one minus four और टू। अब इनवर्स फाइंड आउट करते टाइम हमें करना क्या होता है, यहां पे A is equal to I of A लेना है। ए क्या है, गिवन मैट्रिक्स है, क्या दे रखी है हमें three minus one minus four और two is equal to I of, I क्या होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, इसको लिख लेंगे one zero zero one into में ए। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ऑपरेशंस लगाने हैं अपने, और इस लेफ्ट हैंड साइड को हमें क्या करना है आइडेंटिटी फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है। ठीक है, अब जितने भी क्वेश्चन के हैं ना हम रो के ऑपरेशन लगाते आ रहे हैं। अब कई क्वेश्चन क्या होते हैं कॉलम के ऑपरेशन से इजी हो जाते हैं। ये क्वेश्चन है रो ऑपरेशन लगाओगे फ्रैक्शनल वैल्यू आती है, उससे भी हो जाएगा, होंगे तीन चार ऑपरेशन बस। कॉलम ऑपरेशन लगाओगे वो और भी इजी है। तो एक क्वेश्चन पे हम कॉलम ऑपरेशन भी देख लेते हैं कैसे लगते हैं हमारे। यहां पे देखो ये हमारी कॉलम कौन सी है सी वन, ये कॉलम है हमारी सी टू, ये सी वन ये सी टू। तो मैं यहां पे क्या करूं, C one goes to C one plus twice of C two अगर कर दूं, ध्यान से देखो, अगर इस रो में मैं इसको डबल करके ऐड करता हूं, इसका डबल करूंगा माइनस टू हो जाएगा, थ्री में माइनस टू ऐड करूंगा वन बन जाएगा बच्चों, बन रहा है ना इजिली, बस यही काम करना है हमें। तो क्या बनेगा ये ध्यान से देख लो, थ्री प्लस में ट्वाइस ऑफ माइनस वन क्या बन जाएगा, ये वन बन गया मेरा। यहां पे ये क्या है मेरे पास minus one as it is.
फिर इसके ऊपर ऑपरेशन लगाओ, ये क्या रहेगा माइनस फोर प्लस में twice of two, two two जा फोर, फोर माइनस फोर क्या हो गया जीरो, और ये क्या रहेगा हमारा टू का टू रहेगा। अब देखना कॉलम पे ऑपरेशन लग रहा है तो सी वन के ऊपर ऑपरेशन लगेंगे पूरे। समझ में आ गई बात। इस तरफ भी ऐसे ही लगाएंगे हम, वन प्लस ट्वाइस ऑफ जीरो करेंगे ये वन ही रहेगा, ये जीरो रहेगा। यहां पे zero of twice of one करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, ये टू हो जाएगा, और यहां पे क्या रहेगा हमारा, ये वन ही रहेगा इनटू में ए। इतना काम हो गया। उसके बाद हम क्या करें, यहां पे मुझे जीरो बनाना है, वन जीरो जीरो वन चाहिए, तो मैं क्या करूं, इन दोनों रोज दोनों कॉलम को आपस में ऐड कर दूं। ये कौन सी कॉलम है, सी टू, तो यहां पे ऑपरेशन क्या लगा दूं मैं, C two goes to C two plus C one, इसमें ये ऐड कर दूं बस, तो क्या बन जाएगा ध्यान से देख लो। पहली कॉलम को एज इट इज लिख दो वन जीरो, इसमें माइनस वन प्लस वन करूंगा जीरो, टू प्लस जीरो करूंगा ये टू का टू रहेगा, इज इक्वल टू, यहां पे आ जाओ one two as it is, zero में वन ऐड किया हमने तो क्या हो गया वन, टू में वन ऐड किया तो हमारा यहां पे क्या हो गया थ्री इंटू ए। अब यहां पे क्या है हमारी कॉलम सेकंड है, कॉलम के ऑपरेशन लगा रहे हैं तो कॉलम सेकंड को टू से डिवाइड कर लूंगा मैं, तो यहां पे C two goes to C two by two, तो क्या बन जाएगा ये वन जीरो जीरो वन। इस तरफ भी हम टू से डिवाइड करेंगे क्या बन जाएगा one one by two, two three by two into में ए। अब ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स इसको इस तरफ लेके आएंगे, A inverse is equal to one one by two, two और थ्री बाई टू। तो इनवर्स जो आ गया मेरे पास क्या आ गया, A inverse is equal to one two one by two और थ्री बाई टू। ये मेरे पास इनवर्स आ चुका और this is the answer. Using elementary transformation find the inverse of matrices. हमें एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगा के ट्रांसफॉर्मेशन करके हमें गिवन मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहला काम क्या होगा हमारा, इस गिवन मैट्रिक्स को हम किसी वेरिएबल के इक्वल मान लेते हैं, मान लिया ए के equal two minus six one minus two, naming कर ली हमने इस गिवन मैट्रिक्स की। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें पता है इनवर्स निकालने का तरीका क्या होता है, A is equal to I of A करना है। ए क्या है, given matrix, left hand side पे लिखेंगे two minus six one minus two is equal to I क्या होती है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स one zero zero one into में ए। अब हमें रो के या कॉलम के ऑपरेशन लगा के हमें लेफ्ट हैंड साइड को आइडेंटिटी बना देना है, मतलब वन जीरो जीरो वन में कन्वर्ट कर लेना है। क्या ऑपरेशन लगाए, सबसे पहले देखो यहां पे पहले पॉइंट पे ही पहुंच जाया करो, 99% पहले वाले को आप वन करने की ट्राई करो, अपने आप ऑपरेशन लगते चले जाएंगे। ये टू है, इसको वन कैसे बनाऊंगा मैं, इसको वन बनाने के लिए ये कौन सी रो है, फर्स्ट रो। फर्स्ट रो में से अगर मैं सेकंड रो को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो कुछ तो कुछ होगा हमारा इसके अंदर, देखते हैं क्या आएगा। आर वन पे ऑपरेशन लगाया हमने, R one minus R two, पहली रो में से सेकंड रो को सब्ट्रैक्ट कर लिया, क्या बन जाएगा हमारे पास देखो, टू माइनस वन किया one, minus six of minus two करेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा, minus of minus two plus two हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का फोर। सेकेंड रो हमारी एज इट इज। अब इस पे आ जाओ, वन माइनस जीरो करेंगे वन, जीरो माइनस वन करेंगे माइनस वन, ये जीरो वन इंटू में ए। हुआ कुछ सोल्व आउट। अब क्या करो, इसको जीरो बनाने की ट्राई करो। सिंपल सा, जहां पे भी वन वन से सोल्व आउट हो रहा हो ना वो करो पहले, इन पे ध्यान मत दो बड़ी वैल्यू पे। अब मुझे पता है यहां पे जीरो बनाना है, वन जीरो बनाना है ना इसको, तो कैसे बनेगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दूं। अब तो यहां पे क्या कर दूंगा मैं, are to के ऊपर operation R two minus R one कर दूं। देखो क्या बनेगा, पहली रो हमारी फिक्स रहेगी वन माइनस फोर। अब वन माइनस वन करूंगा तो zero, minus two of minus four करूंगा तो प्लस फोर हो गया, तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास, यहां पे टू बन जाएगा, is equal to. Right hand side पे आ जाओ, one minus one fix, zero minus one करूंगा तो ये आ गया मेरे पास माइनस वन, और यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास, वन माइनस ऑफ माइनस वन करूंगा तो ये क्या आ गया टू इंटू ए, ये आ गया। अब उसके बाद और क्या करना चाहिए हमें, हमें क्या करना है, यहां पे जीरो बनाना है। अब इसको इस वाले को क्या बनाना है, यहां पे जीरो होना चाहिए। जीरो करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर मैं सेकंड रो को डबल करके इसमें ऐड कर दूं तो जीरो बनेगा, बिल्कुल बनेगा। ये हमारी कौन सी रो है, फर्स्ट रो, तो R1 के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे क्या, R1 plus twice of R two करके। देखो क्या बनेगा, one plus zero of twice of zero, ये तो वन ही रहेगा। यहां पे माइनस फोर प्लस फोर क्या हो जाएगा, जीरो, नीचे जीरो और टू। ध्यान से देख लो क्या किया मैंने, आर वन की वैल्यू क्या थी माइनस फोर, प्लस में ट्वाइस ऑफ are to की वैल्यू क्या है टू, टू टू जा फोर, माइनस फोर जीरो। इस तरफ भी यही लगा देंगे ऑपरेशन। वन माइनस ऑफ टू करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस वन, यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास थ्री, और नीचे माइनस वन और टू हमारा फिक्स रहेगा। ऑपरेशन लगाने आ चुके हैं आपको। अब यहां पे वन बनाना है, इसको क्या करो, हमारी कौन सी रो है, सेकंड रो, are to को हम टू से डिवाइड कर देंगे, R two goes to R two by two कर दो, क्या बन गया one zero zero one is equal to, यहां पे माइनस वन थ्री, इसको टू से डिवाइड करेंगे माइनस का वन बाई टू और टू बाई टू करेंगे वन इंटू में ए। ए को इस तरफ लेके आएंगे तो A inverse into identity matrix is equal to क्या आ गया, माइनस वन थ्री माइनस का वन बाई टू और वन, तो ए इनवर्स जो आ गया मेरे पास वो आ गया माइनस वन थ्री माइनस का वन बाई टू और one. This is the answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें जो भी गिवन मैट्रिक्स है उसका हमें एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगा के इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, इस मैट्रिक्स को ए के इक्वल एज्यूम कर लेंगे। Let A is equal to six minus three minus two और वन। अब इनवर्स फाइंड आउट करने का तरीका क्या होता है, A is equal to I of A. A क्या है हमारी गिवन मैट्रिक्स six minus three minus two और वन।
Is equal to I क्या आइडेंटिटी मैट्रिक्स 1 0 0 1 और इनटू में क्या आएगा ए। अब हमें क्या करना है, ऑपरेशंस लगाने हैं। ऑपरेशन लगा के हमें इसको 1 0 0 1 की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो क्या ऑपरेशन लगा सकता हूं मैं यहां पे, देखो मुझे यहां पे एक ऑपरेशन नजर आ रहा है जिससे मेरी ये दोनों वैल्यू जीरो हो रही है। क्या यहां पे अगर मैं R1 पे ऑपरेशन लगाऊं, R1 goes to R1 plus three R two, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दूं तो देखो क्या बनेगा। यहां पे R1 क्या है मेरे पास सिक्स प्लस में three of minus two minus six हो जाएगा, ये बन गया जीरो। फिर यहां पे क्या है माइनस का थ्री प्लस में थ्री इंटू वन करूंगा तो माइनस थ्री प्लस थ्री ये भी क्या बन गया जीरो। नेक्स्ट माइनस टू और वन इज इक्वल टू, यहां पे भी आ जाओ वन जीरो, तो ये क्या बन गया वन जीरो, यहां पे क्या आ जाएगा थ्री और वन इंटू में ए, ये बन गया। अब आप सोचोगे सर यहां पे तो आपको वन जीरो बनाना था, आपने तो जीरो जीरो बना दिया। अरे बच्चों देखो ध्यान से, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पे अगर आप रो के ऑपरेशन लगा रहे हो और आपकी पूरी की पूरी रो क्या बन जाए, कोई भी एक रो या एक से ज्यादा रो जीरो बन जाए, तो उस क्वेश्चन का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता। क्या कहा मैंने, ध्यान से सुनो, हम रो के ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो और हमारी पूरी रो या एक से ज्यादा रो क्या बन जाए, जीरो बन जाए, तो वहां पे उस मैट्रिक्स का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। इंट्रोडक्शन के अंदर भी बताया था मैंने। दूसरी बात क्या है, अगर हम कॉलम ऑपरेशन लगा रहे हो और कोई भी एक कॉलम या एक से ज्यादा कॉलम हमारी जीरो बन जाए तब भी हमारा इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, row R one is zero so A inverse does not exist, does not exist. तो यहां पे हमारा इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, आगे हमें सोल्व आउट करने की जरूरत ही नहीं है। Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें एक मैट्रिक्स गिवन है, उसके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करके हमें इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस मैट्रिक्स को ए के इक्वल एज्यूम कर लेंगे। क्या है टू माइनस थ्री माइनस वन और टू, कर ली हमने एज्यूम। अब इनवर्स निकालने का तरीका हमें पता है क्या होता है, A is equal to I of A लेना है। ये क्यों लेते हैं, इंट्रोडक्शन के अंदर बताया मैंने। कहीं आप सोचो सर रटने वाली चीज हो गई, मैंने बताया किस तरीके से इस फॉर्मूले से इनवर्स निकलता है। ए क्या है हमारी गिवन मैट्रिक्स जो भी दे रखी है हमें, क्या है टू माइनस थ्री माइनस वन और टू। आई क्या होती है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये टू बाई टू की है तो टू बाई टू की ही आइडेंटिटी मैट्रिक्स हम यूज करेंगे इनटू में ए।
नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, जो भी हमारे पास ये रिजल्ट आया है, अब यहां पे हमें क्या करना है, लेफ्ट वाली मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लेना होता है ऑपरेशंस लगा के। तो क्या ऑपरेशन हम यहां पे परफॉर्म करें, ध्यान से देखो, ये टू है, यहां पे मुझे वन चाहिए क्योंकि वन जीरो जीरो वन बनाना है ना, इसको मुझे वन चाहिए। वन कैसे बनेगा, अगर इसमें मैं इसको ऐड कर दूं, फर्स्ट रो में अगर सेकंड रो को ऐड कर दूं तो यहां वन बनेगा मेरा। ऑपरेशन याद नहीं करने हैं, बस सबसे पहले सोचा करो कि यहां पे वन कैसे बने। स्टेप वाइज चलो, अपने आप ऑपरेशन लगते चले जाएंगे। थोड़ा सा माइंड को खोलना स्टार्ट करो, ठीक है। अब ट्वेल्थ क्लास में हो गए हो, अब ये नहीं है कि टीचर ने जो बताया वही आप यूज करोगे, कोई और मेथड, कोई और ऑपरेशन लगा के भी आप सोल्व आउट कर सकते हो। यहां पे हमारी फर्स्ट रो है आर वन, उसमें क्या करना है, आर वन में हम are to को ऐड कर देंगे, इसमें इसको ऐड कर दो तो क्या बनेगा, टू प्लस टू क्या हो जाएगा, ओ टू माइनस टू क्या हो जाएगा हमारा, ओ सॉरी यहां पे टू है, टू माइनस वन क्या हो जाएगा वन, यहां पे माइनस थ्री प्लस टू क्या हो जाएगा माइनस वन, और सेकंड वाली रो हमारी फिक्स रहेगी माइनस वन और टू। यहां आ जाओ, वन प्लस जीरो क्या हो गया वन, जीरो प्लस वन क्या हो गया वन, नीचे जीरो वन इंटू में ए। ये आ गया या नहीं आ गया। दूसरा काम क्या है बच्चों, सेकंड स्टेप सोच लो। अब यहां जीरो बनाना होता है हमें, इसको जीरो करने के लिए क्या करूं, ऊपर वाली को इसमें ऐड कर दूं बस। ये कौन सी रो है, सेकंड, are to रो पे ऑपरेशन लगा देंगे R two plus R one करके, इसमें इसको ऐड कर दो तो क्या बनेगा, ध्यान से देख लो। ऊपर वाली को फिक्स रखो one minus one, minus one plus one करेंगे तो क्या हो गया है जीरो, यहां पे टू माइनस वन करेंगे वन इज इक्वल टू, यहां पे one one as it is, zero plus one करेंगे वन और वन और वन टू इंटू ए। जब आपके पास वन की फॉर्म में या जीरो की फॉर्म में मैट्रिक्स बननी स्टार्ट हो जाए ना, ये मान लेना कि आपने क्वेश्चन कर लिया है। अब बस सिंपल सा काम रह गया, यहां पे क्या बनाना रह गया हमारा, जीरो बनाना रह गया। जीरो कैसे बनेगा, इसमें इसको ऐड कर दो वापस। तो फर्स्ट रो में क्या कर देंगे हम, R one goes to R one plus R two. ये चीज आपको ध्यान रखनी है, फर्स्ट रो पे ऑपरेशन लगाने हैं ना, यहां आर वन है तो यहां पे आर वन ही आएगा, आर वन में are to को ऐड कर रहे हो आप, तो क्या हो जाएगा यहां पे देखो, one plus zero one, minus one plus one zero, नीचे जीरो वन, यहां पे one plus one two, one plus two three, one two into A. ये क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ए को इस तरफ लेके आएंगे, A inverse is equal to two three one two, ठीक है। तो ए इनवर्स जो आ गया मेरे पास वो क्या आ गया, two three one two, this is the answer.
समझ में आ गया होगा, क्लियर है किस तरीके से करना है। क्रिस्टल क्लियर क्वेश्चन हो जाते होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर आपको Nexa Classes चैनल से फुल सपोर्ट मिलती है, आपको अच्छा लगता है चैनल, तो एक सब्सक्राइब तो दे ही सकते हो चैनल को। Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमें एक मैट्रिक्स दे रखी है, उसके ऊपर ऑपरेशंस परफॉर्म करके एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन करके उसका इनवर्स निकालना है। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, यहां पे इसको हमें एक मैट्रिक्स के इक्वल मान लेना है, ए के इक्वल। ए नाम रख दिया हमने एक तरीके से इसका टू वन फोर टू, ये हो गई हमारे पास मैट्रिक्स, क्लियर है। अब इसका इनवर्स निकालने का तरीका क्या होता है, A is equal to I of A, this is the formula. अब यहां पे ए क्या है हमारे पास, ये मैट्रिक्स है two one four two is equal to I क्या होती है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स one zero zero one into में ए, ये मैट्रिक्स, क्लियर है। अब हमें क्या करना है, यहां पे ऑपरेशन लगाने हैं। ऑपरेशन लगा के इसको क्या करो, या तो कोई दो रोज को जीरो बना दो, उससे क्या लिख देंगे हम कि इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है, या फिर क्या करेंगे हम इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लो। यहां पे देखो ये मेरे पास क्या है फोर, इसमें से अगर मैं ऊपर वाली का डबल सब्ट्रैक्ट करता हूं ये भी जीरो बन जाएगा, ये भी जीरो बन जाएगा। तो क्या ऑपरेशन लग रहा है, R two goes to R two minus twice of R one. तो देखो क्या बन गया, आर वन रो तो हमारी फिक्स टू वन, फोर में इसका डबल करके सब्ट्रैक्ट करेंगे, फोर माइनस फोर क्या हो गया जीरो, टू माइनस टू क्या हो गया zero is equal to one zero, यहां पे जीरो माइनस ट्वाइस करके करेंगे माइनस टू, और ये क्या हो जाएगा वन इंटू ए। ये आ गया मेरे पास। अब ध्यान से देखो जो सेकंड रो है बच्चों वो कंप्लीटली जीरो आ चुकी। जब हमारी कंप्लीट कोई रो एक या रो एक रो या एक से ज्यादा रो जीरो बन जाए तो हमारा इनवर्स उस मैट्रिक्स का एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्या कहा मैंने, रो के ऑपरेशन लगा रहे हो और पूरी की पूरी रो या एक से ज्यादा रो हमारी जीरो हो जाए तो इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता। अगर आप कॉलम के ऑपरेशन लगा रहे हो तब एक कॉलम या एक से ज्यादा कॉलम इस तरीका वर्टिकली अगर मान लो जीरो हो जाए इस तरीके से, तो हम कह सकते हैं कि वहां पे भी इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, row R two is zero so A inverse does not exist, does not exist. तो इस मैट्रिक्स का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, हम निकाल ही नहीं सकते इसका इनवर्स। ये हमारा वन जीरो जीरो वन कभी नहीं बन पाएगा, ठीक है। कुछ ही क्वेश्चन होते हैं, एक दो क्वेश्चन, बट ध्यान जरूर रखना है आपको, ऐसा भी हो सकता है कहीं आप लगे रहो लगे रहो सर वन जीरो जीरो वन तो बन ही नहीं रहा, ये भी देख लिया करो, क्या पता कोई रो पूरी की पूरी या पूरी की पूरी कॉलम ही जीरो बन रही हो हमारी, Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमने क्या करना है, यहाँ पे एक मैट्रिक्स दे रखी है हमें, इसके ऊपर ऑपरेशंस परफॉर्म करके हमें इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। अब हम पिछले जो क्वेश्चन करते आए वो टू बाई टू की मैट्रिक्स थी, ये थ्री बाई थ्री की है, तो थोड़े से ऑपरेशन ज्यादा लगेंगे, थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड ऑपरेशन होंगे, तो बड़े ध्यान से करने हैं। जो सबसे सिंपल ऑपरेशन है वो मैं आपको बताऊंगा, डिफिकल्ट यहां पे बिल्कुल नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 है क्या। सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस मैट्रिक्स को ए एज्यूम कर लेंगे, ए मैट्रिक्स के equal. A is equal to क्या है, two minus three three, two two three, three minus two और two. This is the given matrix. अब आपको पता है इनवर्स किस तरीके से फाइंड आउट होता है हमारा, A is equal to I of A, this is the procedure. अब हमें क्या करना है, यहां पे left hand side A matrix को पुट करना है। क्या है हमारे पास, टू माइनस थ्री और थ्री, टू टू और थ्री, थ्री माइनस टू और two is equal to identity matrix. अब यहां पे क्या लेंगे बच्चों, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है तो थ्री बाई थ्री की ही लेंगे, one zero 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 one zero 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 one और इनटू में क्या रहेगा हमारा, ए रहेगा। ये हो गई हमारे पास मैट्रिक्स, क्लियर हो गया। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर ऑपरेशंस लगाने हैं, या तो रो वाइज ऑपरेशन लगाते चलेंगे या कॉलम वाइज लगाते चलेंगे। मैं आपको प्रेफर करूंगा सबसे पहले आप रो वाइज ऑपरेशंस लगाएं तो वो बेस्ट होता है, कॉलम में आप कंफ्यूज हो सकते हो, ठीक है। तो यहां पे देखो, ये हमारी फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो है। हमें क्या करना है, यहां पे वन चाहिए बच्चों, क्या चाहिए हमें, वन चाहिए। अगर मैं इन दोनों रो को ऐड करके और इस वाली को सब्ट्रैक्ट कर दूं, देखो टू और टू फोर, फोर माइनस थ्री क्या हो जाएगा, वन हो रहा है ना। हमें इस मैट्रिक्स को इस फॉर्म में लेके आना है, तो हम यहां पे क्या करेंगे, पहला operation R one goes to R one plus R two और माइनस आर थ्री कर देंगे। फर्स्ट रो के ऊपर ऑपरेशन लगाया है हमने, क्या ऑपरेशन लगाया है, ऊपर वाली दोनों रो को ऐड करेंगे और थर्ड वाली को उनमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हमारे पास मैट्रिक्स क्या बनेगी वो देख लो अब ध्यान से। यहां पे क्या है हमारे पास, टू और टू फोर, फोर माइनस थ्री करेंगे तो क्या आ गया one, minus three plus two minus one हो गया, माइनस वन ऑफ माइनस टू करेंगे तो यहां पे हमारे पास क्या आ जाएगा वन। फिर थ्री और थ्री सिक्स, सिक्स में से टू गया तो हमारा आ गया फोर। बाकी दोनों रो हमारी एज इट इज रहेंगी। यहां पे क्या आ गया two two three, three minus two और two is equal to. Same operation हमें राइट हैंड साइड वाली मैट्रिक्स के ऊपर भी अप्लाई करना है। यहां पे क्या हो जाएगा हमारा, यहां पे वन प्लस जीरो वन, माइनस में जीरो करेंगे वन ही रहेगा। फिर यहां पे भी हमारा क्या रहेगा, वन रहेगा, और यहां पे क्या आ जाएगा माइनस वन, और बाकी दो दोनों में ये हमारी रो क्या रहेंगी, फिक्स रहेंगी, इनटू में ए। क्लियर हो गई बात। उसके बाद और क्या ऑपरेशन लगाए हम, ध्यान से देखो। अगर मैं सेकंड रो के ऊपर ऑपरेशन लगाता हूं, क्या R two goes to R two minus two R one. ध्यान से देखो, आर टू में से अगर मैं ऊपर वाली रो का डबल करके सब्ट्रैक्ट करता हूं तो यहां पे जीरो बनेगा। मैंने आपको बताया था इस तरीके के क्वेश्चन में क्या करना है, आपने सबसे पहला जो एलिमेंट है ना, पहले तो उसको वन बनाने की ट्राई करो, फिर उससे नेक्स्ट वाले एलिमेंट को जीरो बनाने की ट्राई करो, जीरोज, तब ऑपरेशन लगाओगे, बिल्कुल इजी क्वेश्चन होता चला जाएगा। अब देखो यहां पे अगर सेकंड वाली रो में से मैं ऊपर वाली का डबल सब्ट्रैक्ट करता हूं तो यहां पे जीरो बन जाएगा। बस यही काम करना है और बाकी अपने आप बनते चले जाएंगे। तो देखो यहां पे क्या आएगा मेरे पास ऑपरेशन लगाने के बाद, यहां पे क्या है, ऊपर वाली रो फिक्स रहेगी वन वन फोर, उसके बाद हमारा क्या है यहाँ पे टू टू थ्री है, इसके ऊपर लगाओ ऑपरेशन। क्या कहा है, are to में से twice of R one subtract करना है, तो टू माइनस टू क्या हो जाएगा, जीरो। फिर यहां पे टू है, two minus twice of one करेंगे तो टू माइनस टू हो जाएगा, ये फिर जीरो आ जाएगा। यहां पे क्या आ जाएगा, थ्री माइनस फोर टू जाए एट, तो माइनस का फाइव आ जाएगा। और जो लास्ट वाली रो है हमारी वो फिक्स रहेगी थ्री माइनस टू और टू। सेम ऑपरेशन हमें राइट हैंड साइड अप्लाई करना है। यहाँ पे क्या रहेगा, first row as it is one one minus one, second row में क्या बन जाएगा, यहाँ पे देखो zero minus of two into one करेंगे तो माइनस का टू आ जाएगा, फिर माइनस वन आ जाएगा, फिर आ जाएगा टू आ जाएगा। थर्ड वाली रो फिक्स रहेगी जीरो जीरो वन इंटू में ए, ये बन गई मेरे पास मैट्रिक्स। अब उसके बाद हमें और ऑपरेशन देखना है, हमें क्या करना है, यहां पे अगर हमें जीरो बनाना है, इसको जीरो कैसे बनेगा, ये हमारी फर्स्ट रो है, ये हमारी थर्ड रो है, तो हमें थर्ड रो के ऊपर ऑपरेशन लगाना है। R three goes to R three minus three times of R one, ऊपर वाली को तीन से मल्टीप्लाई करके थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो ये जीरो बन जाएगा। बस बनाओ भाई जीरो, क्या बनेगा, ऊपर वाली दोनों row as it is one one four zero zero minus five, यहाँ पे थ्री ऑफ माइनस थ्री क्या हो जाएगा जीरो, यहाँ पे क्या है माइनस टू, माइनस में थ्री इंटू वन करेंगे तो माइनस का क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस का फाइव, और यहां पे क्या हो जाएगा टू माइनस ऑफ माइनस फोर क्या हो जाएगा, ये मेरे पास माइनस का टेन हो जाएगा। क्या हो गया यहाँ पे टू माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से टू गया माइनस का टेन आ जाएगा। सेम ऑपरेशन हम राइट हैंड साइड पे लगाएंगे, यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा one one minus one, second वाली रो भी फिक्स रहेगी माइनस टू माइनस वन और टू, और थर्ड वाली रो पे ऑपरेशन लगाना है। क्या ऑपरेशन है, आर थ्री की वैल्यू रख के thrice of R one subtract करना है। आर थ्री की वैल्यू क्या है जीरो माइनस थ्री ऑफ वन, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस का थ्री। फिर हमें क्या करना है जीरो माइनस ऑफ थ्री फिर आ जाएगा, यहां पे आर थ्री की जगह वन रखेंगे, one minus thrice of minus one, तो माइनस थ्री प्लस वन और माइनस वन क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास यहां पे फोर।
ठीक है, इंटू में ए। देखो अगर करने में कंफ्यूजन हो रही है, ऑपरेशन को रखो यहाँ पे R three minus three of R one है, आर थ्री की वैल्यू क्या है यहाँ पे one minus three into R one की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो यहाँ पे क्या हो गया वन माइनस ऑफ माइनस क्या हो गया प्लस थ्री, तो क्या आ गया यहाँ पे फोर। इस तरीके से निकालनी है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट ऑपरेशन देखते हैं हम। यहां पे ध्यान से देखो, हमारी नीचे वाली रो में टू वैल्यूज आई हुई है, ऊपर वाली में सिंगल वैल्यू है, ठीक है। हमें चाहिए क्या, ध्यान से देखो one zero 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 one zero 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 one चाहिए, जीरो जीरो यहां पे वैल्यू चाहिए, इसको मैं नीचे ले आऊं, इसको ऊपर ले जाऊं, तो क्या करेंगे हम are to रो को और आर थ्री रो को हम क्या कर लेंगे इंटरचेंज। तो क्या आ जाएगा मेरे पास रिजल्ट वन वन फोर, थर्ड वाली रो ऊपर चली जाएगी, क्या हो जाएगी जीरो माइनस फाइव और माइनस टेन, वो वाली नीचे आ जाएगी zero zero minus five, same as it is यहां पे लगा देंगे हम ऑपरेशन वन वन माइनस वन, ये ऊपर चली जाएगी minus three minus three four minus two minus one और टू इंटू में ए। अब देखो सिंपल हो गई हमारे पास इक्वेशन। ये हमारी क्या है सेकेंड रो है, ये हमारी थर्ड रो है, दोनों को अगर मैं फाइव से डिवाइड कर दूं माइनस फाइव से, तो क्या रिजल्ट बनेगा देखो, ये सेकेंड रो है फाइव से डिवाइड हो रही है, तो R two goes to minus R two by five, और आर थ्री को भी क्या करूं R three goes to minus R three by five, five से डिवाइड कर लूं, तो क्या बनेगा मेरे पास देखो ध्यान से one one four as it is, यहां को जीरो बाय माइनस फाइव करेंगे तो जीरो ही रहेगा, ये हमारा क्या बन जाएगा यहां पे वन बन जाएगा, ये हमारा क्या बन जाएगा टू, नीचे क्या बन जाएगा zero zero one, minus five को फाइव से डिवाइड किया वन बन गया। आगे ना कुछ कुछ इस फॉर्म में आने लग गई हमारी। अब यहां पे राइट हैंड साइड पे भी same procedure one one minus one, इधर कुछ भी बनता रहो, minus three by minus five होगा तो यहाँ पे क्या आ गया थ्री बाय फाइव, यहाँ पे भी थ्री बाय फाइव, ये माइनस का फोर बाय फाइव, इसको माइनस फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा टू बाय फाइव, ये वन बाय फाइव, ये माइनस का टू बाय फाइव इंटू में ए। अब सिंपल काम रह गया बच्चों, हमें क्या करना है यहाँ पे जीरो जीरो बनाना है और इसको जीरो बनाना है। इसके लिए नेक्स्ट ऑपरेशन देखते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट ऑपरेशन लगाएंगे हम सेकंड वाली रो पे। क्या ऑपरेशन लगाएंगे हम, R two goes to R two minus twice of R three. इस वाली रो में से इसका डबल करके सब्ट्रैक्ट कर दूं। देखो मुझे टू माइनस टू चाहिए जीरो बनाने के लिए, ये टू है, सेकंड रो है, ये थर्ड रो है, तो are to में से ट्वाइस ऑफ आर थ्री मैंने सब्ट्रैक्ट कर लिया, तो क्या बन जाएगा मेरे पास, यहां पे ध्यान से देखो, ऊपर वाली रो फिक्स वन वन फोर, इस वाली पे आ जाओ, are to पे ऑपरेशन लगाया है हमने, तो जीरो को तो जीरो रहेगा हमारा, ये वन रहेगा, यहाँ पे टू माइनस ऑफ टू क्या हो जाएगा हमारा जीरो, और नीचे वाली रो भी हमारी क्या रहेगी फिक्स। सेम ऑपरेशन हम राइट हैंड साइड लगा देंगे, क्या बन जाएगा हमारा one one minus one as it is रहेगा। अब यहां पे ध्यान से देखो क्या ऑपरेशन लगाना है, R two minus twice of R three, R two की वैल्यू क्या है थ्री बाई फाइव, माइनस में टू मल्टीप्लाई आर थ्री की वैल्यू क्या है, टू बाई फाइव, तो क्या हो गया बच्चों, three by five minus two two जा फोर बाई फाइव, तो कितना आ जाएगा माइनस का वन बाई फाइव, तो यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का one by five. Same as it is इस पे करेंगे, ये हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे पॉजिटिव वन बाई फाइव आ जाएगा, और यहाँ पे माइनस का फोर बाई फाइव है, इंटू टू करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा जीरो हो जाएगा। लास्ट वाली रो फिक्स रहेगी, two by five, one by five और माइनस का टू बाई फाइव, ये आ गई मेरे पास, ठीक है। अब हमारा काम क्या है, इसको जीरो बनाना। इसको जीरो बनाने के लिए सिंपल काम है हमारा, ये हमारी फर्स्ट रो है तो आर वन पे operation, R one minus four times of R three, R three को फोर से मल्टीप्लाई करके ऊपर वाले में से सब्ट्रैक्ट कर दो तो देखो क्या बन गया, one minus of four times zero क्या हो जाएगा, वन ही रहेगा, ये भी वन रहेगा, फोर माइनस फोर क्या हो जाएगा जीरो, ये फिर क्या आ जाएगा zero one zero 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 one. Clear. Right hand side पे आ जाओ, क्या बन जाएगा ध्यान से देखो, यहां पे आर वन की वैल्यू क्या है one minus four times of R three की वैल्यू क्या है टू बाई फाइव, तो क्या हो गया one minus eight by five, तो यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का थ्री बाई फाइव बच गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव माइनस एट माइनस का three by five. Same operation in values को लेंगे, आर वन की वैल्यू अब क्या हो जाएगी one minus four multiply R three की वैल्यू वन बाई फाइव, तो यहाँ पे फाइव माइनस फोर क्या आ गया, ये मेरे आ गया वन बाई फाइव। फिर नेक्स्ट देखेंगे हमारा आ जाएगा थ्री बाई फाइव, दोनों रोज सेम, माइनस का one by five, one by five और zero. Next two by five, one by five minus का टू बाई फाइव इंटू में ए। अब एक ऑपरेशन रह गया लास्ट, इसका क्या रह गया, यहां पे इसको जीरो बनाना है। इसको जीरो बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चों, फर्स्ट रो में से सेकंड रो को सब्ट्रैक्ट कर दूं, बस सिंपल है। तो यहां पे क्या आ जाएगा R one goes to R one minus R two कर दूं, तो देख लो क्या बन गया, वन माइनस जीरो वन ही रहेगा, वन माइनस वन जीरो हो गया, जीरो माइनस जीरो जीरो, ये हमारी फिक्स रहेंगी। Is equal to same operation यहां पे लगा देंगे, फर्स्ट वाली रो में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर लो, तो क्या बन जाएगा माइनस थ्री बाय फाइव और माइनस ऑफ वन बाय फाइव करना है तो ये क्या हो जाएगा प्लस का वन बाय फाइव, इसका एलसीएम लेंगे, यहाँ पे क्या आ गया माइनस का two by five, one by five minus one by five क्या हो गया zero, three by five minus zero करेंगे तो ये क्या रहेगा थ्री बाय फाइव। आगे की दोनों row same as it is, minus का one by five, one by five zero, two by five, one by five minus का टू बाय फाइव इंटू ए। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गई, ए को इस तरफ लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा A inverse into I is equal to this matrix, और A inverse is equal to क्या हो गया, जो भी ये रिजल्ट बन के आया ये हो गया इनवर्स, माइनस का two by five zero three by five minus का one by five one by five और जीरो और two by five one by five minus का टू बाई फाइव This is the answer. Question number 15, 16, 17 most important है, बड़े अच्छे से करने हैं क्योंकि ये थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के ऊपर इनवर्स फाइंड आउट करना है। क्या क्वेश्चन है? Using elementary transformation find the inverse of matrices. हमें ऑपरेशंस परफॉर्म करके गिवन मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले हम जो ये मैट्रिक्स हमें दे रखी है उसको क्या कर लेंगे, हम लेट कर लेंगे। Let the given matrix equal to A matrix. ठीक है, अब आपको इनवर्स का निकालने का फॉर्मूला पता है क्या होता है, A is equal to I of A. A क्या है? गिवन मैट्रिक्स जो भी हमें दे रखी है, लिख लो उसको one three minus two minus three zero minus five two five zero is equal to I क्या होती है? आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये थ्री बाई थ्री की है तो one zero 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 one zero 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 one into में ए मैट्रिक्स। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या करना है, ऑपरेशंस लगाने हैं रोज या कॉलम पे किसी एक पे, और इस वाली लेफ्ट हैंड साइड मैट्रिक्स को हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। ठीक है, सबसे पहले मैं ट्रिक बताऊं आपको क्या है इसकी ट्रिक, कोई टीचर नहीं बताता। सबसे पहला काम क्या है, यहां पे देखो फर्स्ट वाला एलिमेंट हमारा वन होना चाहिए, वन तो है यहां पे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर क्या करो, इनको जीरो करने की ट्राई करो, ऐसे ऑपरेशन लगाओ कि ये जीरो बन जाए। ठीक है, ऐसे स्टेप वाइज चलोगे आपका क्वेश्चन इजीली हो जाएगा। तो यहां पे क्या करूं मैं, ये सेकंड वाली रो है, इसको जीरो बनाना है मुझे, क्या कर सकता हूं मैं यहां पे are to के ऊपर ऑपरेशन लगाया मैंने, क्या R two plus three of R one. ठीक है, अगर मैं इस वाली में इसका थ्राइस करके ऐड कर दूं तो ये जीरो बन जाएगा, बिल्कुल इजी है। और एक ऑपरेशन और साथ में लगा लेता हूं मैं थर्ड वाली रो पे, इसको आगे नेक्स्ट स्टेप में भी लगा सकते हो, चलो नेक्स्ट में ही लगा लेंगे, कंफ्यूज मत हो। इसको ऑपरेशन लगाओ, ध्यान से देखो हमारे पास क्या बन गया, R two goes to R two plus three R one. तो पहली रो को तो हम एज it is लिख लेंगे one three minus two. Second वाली पे आ जाओ, यहां पे are to की वैल्यू क्या रखेंगे, माइनस थ्री प्लस में थ्री इंटू आर वन की वैल्यू वन, तो थ्री माइनस थ्री क्या हो गया, जीरो। फिर यहां पे आ जाओ जीरो प्लस थ्री ऑफ थ्री, तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा नाइन, और यहां पे क्या आ जाएगा माइनस का इलेवन, और थर्ड वाली रो को रखो fix two five zero. Same operation यहां लगा दो बच्चों, first row as it is, second पे आ जाओ, यहां पे क्या हो जाएगा zero plus three of one three हो गया, ये वन रहेगा, ये जीरो, ये zero zero one into A, ये आ गया मेरे पास। ठीक है, अब क्या करें, हम थर्ड वाली रो पे पहुंच जाओ, इसको जीरो बनाना है। इसको जीरो बनाने के लिए सिंपल सा काम है, ऊपर वाली फर्स्ट रो को टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, क्योंकि टू माइनस टू जीरो हो जाएगा। तो बस यही काम करेंगे, क्या ऑपरेशन होगा आर थ्री के ऊपर, R three minus two R one. ऊट पटांग ऑपरेशन नहीं लगाने, कंफ्यूज होने वाले नहीं लगाने, बिल्कुल सिंपल ऑपरेशन। यहां पे क्या करना है, हमने थर्ड रो में से ऊपर वाली को टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना है। तो क्या बनेगी हमारे पास मैट्रिक्स, वो देख लो बस। पहली टू रोज हमारी सेम रहेंगी, वन थ्री माइनस टू, फिर जीरो नाइन माइनस इलेवन। इसके ऊपर आ जाओ बच्चों, यहां पे टू रखा, two minus two into R one की वैल्यू क्या है वन, तो टू माइनस टू क्या हो जाएगा जीरो। यहां पे फाइव माइनस सिक्स क्या हो जाएगा माइनस वन, और यहां पे क्या हो जाएगा मेरे पास zero minus of minus two का ये हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा प्लस का। अब राइट हैंड साइड पे आ जाओ। ये थोड़ी सी हेल्प करने के लिए है, प्रैक्टिस तो आपको खुद से ही करनी है, कहीं ये सोचो कि सर याद कर लेंगे इन ऑपरेशंस को, ये बस जस्ट प्रैक्टिस के लिए है, मैं हेल्प बता रहा हूं आपको किस तरीके से करनी है। फर्स्ट टू रोज फिक्स रहेंगी वन जीरो जीरो, क्योंकि उनके ऊपर कोई भी ऑपरेशन नहीं लगा है। थर्ड वाली पे लगा है जीरो माइनस ऑफ टू करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा minus two, zero of zero क्या रहेगा जीरो, और यहां पे रहेगा वन ही रहेगा इंटू में ए। ये आ गई मेरे पास। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप पे ऊपर पहुंच जाओ, इसको जीरो बनाना है अब हमें, ये तो वन आ चुका हमारे पास, वन के बाद इसको जीरो बनाना है। इसको जीरो कैसे बनाएंगे हम, नीचे वाली रो को, इस वाली को, थर्ड वाली को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और ऊपर वाली में ऐड कर दो। इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस थ्री जीरो बन जाएगा, है ना सिंपल ऑपरेशन। तो क्या ऑपरेशन लगेगा यहां पे, यहां पे हम ऑपरेशन लगा देंगे R one goes to R one plus three R three. देखो भाई क्या बनेगा, R one goes to R one plus three R three. R one क्या है यहां पे वन, तो यहां पे हमारा क्या रहेगा वन ही रहेगा। यहां पे थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा हमारा जीरो, फिर क्या आ जाएगा माइनस टू, फोर की थ्री से मल्टीप्लाई ट्वेल्व माइनस टू क्या हो जाएगा टेन। बाकी रो हमारी सेम रहेंगी zero nine minus eleven, zero minus one और four. Same operation right hand side लगा दो, ये क्या बन जाएगा हमारा वन माइनस ऑफ माइनस टू क्या हो जाएगा, ये मेरा फाइव हो गया माइनस का, फिर मेरे पास क्या आ जाएगा जीरो और फिर थ्री, बाकी रो हमारी सेम रहेंगी three one zero minus two zero one into में ए, ये आ गया। अब नेक्स्ट ऑपरेशन पे चलो भाई, फिर इसको क्या करना है हमें वन बनाना है, इसको क्या बनाना है इसको वन। वन बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखो अगर इस वाली रो को मैं एट से मल्टीप्लाई कर दूं माइनस एट हो जाएगा और इसमें ऐड कर दूं नाइन माइनस एट क्या हो गया वन बन गया ना, बस लगा दो ऑपरेशन। Are to पे ऑपरेशन क्या लगेगा R two plus eight R three, देखो क्या बना। एक एक स्टेप पे चलते रहोगे ना, बारी बारी एलिमेंट एलिमेंट पे अपने आप सोल्व होता रहेगा। फर्स्ट रो हमारी फिक्स रहेगी वन जीरो टेन, क्योंकि उसके ऊपर कोई ऑपरेशन नहीं। इस पे आ जाओ, zero plus eight times of zero ये जीरो ही रहेगा। यहां पे nine minus eight times of one क्या हो जाएगा हमारा वन आ गया। यहां पे माइनस का इलेवन प्लस में एट इंटू फोर, एट फोर जा थर्टी टू और इलेवन गया तो हमारा ये क्या आ गया मेरा थर्टी टू में से इलेवन गया तो ट्वेंटी वन आ गया। यहां पे ये फिक्स रहेगा zero minus one four. Right hand side पे भी ऑपरेशन लगा दो, First row fix minus five zero three, यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री एट टू जा सिक्सटीन, एक सिक्सटीन में से थ्री गया तो माइनस का थर्टीन, फिर वन, फिर एट, यहाँ पे माइनस टू जीरो और one into A. Clear. Next step, next में क्या करना है हमें, अब हमें इस एलिमेंट को जीरो करना है। इसको जीरो करने के लिए क्या करूं मैं, आर थ्री के ऊपर ऑपरेशन लगाऊंगा क्योंकि ये थर्ड रो है, इसमें are to को ऐड कर दूंगा बस, R three plus R two, देखते हैं क्या बनेगा। अब आर थ्री के ऊपर ऑपरेशन लग रहा है तो R one R two fix रहेंगी, one zero ten zero one twenty one. इस पे आ जाओ, जीरो प्लस जीरो क्या हो गया zero, minus one plus one क्या हो गया जीरो, फोर और ट्वेंटी वन में क्या हो गया मेरा ट्वेंटी फाइव। सेम ऑपरेशन यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड रो फिक्स रखो, minus five zero three minus thirteen one और एट, माइनस टू और माइनस थर्टीन क्या हो गया माइनस का फिफ्टीन, जीरो और वन वन हो गया, एट और वन नाइन हो गया इंटू में ए। कुछ कुछ सिंप्लीफाई हो गया हमारा। अब नेक्स्ट ऑपरेशन क्या लगाएं हम, नेक्स्ट ऑपरेशन में मुझे इसको वन बनाना है। इसको वन कैसे बना सकते हैं हम, ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दे पूरी की पूरी रो को। देखो यहां पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करने पर, इसके ऊपर इफेक्ट आएगा। ये थर्ड रो है तो R three goes to R three by twenty five. अपनी मर्जी से लगाते रहो ऑपरेशन, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ऊपर वाली दोनों row same, one zero ten zero one twenty one zero zero twenty five को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे वन बन गया। सेम एज it is इधर आ जाओ, पहली दो row same, minus five zero three minus thirteen one eight minus fifteen को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा माइनस का थ्री बाई फाइव, यहाँ पे वन बाई ट्वेंटी फाइव और इस तरफ क्या आ जाएगा nine by twenty five into में ए। अब इसके नेक्स्ट पेज पे ऑपरेशन देखते हैं। ये आ गया मेरे पास। अब देखो बच्चों, हमें इसको क्या करना है, जीरो बनाना है। इसको जीरो कैसे बना सकता हूं मैं, थर्ड वाली रो को टेन से मल्टीप्लाई करके ऊपर वाली में से सब्ट्रैक्ट कर दो। तो क्या करना पड़ेगा मुझे, R one goes to R one minus ten R three. इसको भी जीरो बनाना है, ये कौन सी रो है, सेकंड रो, तो इसके ऊपर ऑपरेशन क्या लगा दूंगा मैं, R two goes to R two minus twenty one R three. दो ऑपरेशन इकट्ठे लगा दिए मैंने। ध्यान से देखो, पहले फर्स्ट वाले ऑपरेशन पे चलो, R one minus ten R three, R one की वैल्यू वन रखें, one minus ten of zero तो वन ही रहेगा, ये हमारा जीरो ही रहेगा। यहां पे देखो ten minus ten into R three की वैल्यू वन, तो टेन माइनस टेन क्या हो गया जीरो, हो गया फर्स्ट ऑपरेशन कंप्लीट। अब are to के ऊपर भी लगाया है, दो ऑपरेशन इकट्ठे भी लगा सकते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो। Are to में क्या किया मैंने, are to में से twenty one of R three subtract किया है, तो जीरो माइनस जीरो जीरो ही रहेगा ये तो। यहां पे one minus twenty one of zero क्या रहेगा हमारा, वन ही रहेगा। यहां पे देखो ट्वेंटी वन रखिए are to की value minus twenty one into R three की वैल्यू क्या है वन, तो ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी वन क्या हो गया जीरो, और थर्ड रो हमारी बन गई ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स। सेम ऑपरेशन हम यहां लगा देंगे। यहां पे क्या हो जाएगा, पहले माइनस फाइव ऑफ, पहले माइनस फाइव पुट किया, minus ten into R three की वैल्यू क्या है हमारे पास, यहां पे माइनस का थ्री बाय फाइव, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, minus five plus thirty by five. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे फाइव फाइव जा क्या हो गया ट्वेंटी फाइव, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव गया तो हमारा फाइव बाय फाइव, मतलब कट के क्या आ गया वन। ऐसे सिंप्लीफाई करना है। नेक्स्ट जीरो यहां पे है हमारे पास, आर वन की value zero minus ten of one by twenty five, इसको सिंप्लीफाई करेंगे आ जाएगा माइनस का टू बाई फाइव। नेक्स्ट आ जाएगा माइनस का थ्री बाई फाइव। फिर आ जाओ सेकंड रो पे, ये ऑपरेशन लगाना है। यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास माइनस का टू बाई फाइव सिंप्लीफाई करके, यहां पे फिर are to की वैल्यू वन रखेंगे, one minus twenty one of R three रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा one by four by twenty five. फिर हमारा आ जाएगा नाइन, ये आ जाएगा इलेवन बाई ट्वेंटी फाइव और थर्ड रो रहेगी हमारी फिक्स, माइनस का three by five, one by twenty five और nine by twenty five into में ए। ठीक है, क्लियर हो गया, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बस ऑपरेशन में वैल्यू परफॉर्म पुट करनी है अपनी। अब ये क्या आ गया मेरे पास इनवर्स, तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स ये इस तरफ आएगा तो A inverse is equal to this और A inverse is equal to क्या हो गया मेरे पास, ये जो रिजल्ट आया है वन माइनस का टू बाई फाइव माइनस का three by five minus two by five minus three by five four by twenty five one by twenty five eleven by twenty five और nine by twenty five. This is the inverse और this is the answer. Using elementary transformation find the inverse of the matrices. हमारे पास एक मैट्रिक्स दे रखी है, उसके ऊपर एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन या ऑपरेशंस लगा के हमें इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, लेट इस मैट्रिक्स को किसी वेरिएबल के इक्वल मान लेते हैं, इसको ए मैट्रिक्स मान लिया। अब आपको पता है कि हम इनवर्स कैसे निकालते हैं, A is equal to I of A, ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, इंट्रोडक्शन में समझाया भी है कैसे इससे इनवर्स निकलेगा। अब यहां पे ए क्या है हमारी गिवन मैट्रिक्स, उसको हम राइट डाउन करेंगे two zero minus one five one zero zero one three is equal to I क्या है आइडेंटिटी मैट्रिक्स one zero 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 one zero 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 one और इनटू में क्या रहेगा हमारा ए, क्योंकि इसी से इनवर्स निकलेगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ऑपरेशंस लगाने हैं और इस लेफ्ट हैंड साइड को या तो क्या करना है हमें आइडेंटिटी फॉर्म में लेके आना है या फिर इसकी दो रोज या एक रो को जीरो जीरो बना दो, उससे इनवर्स डज नॉट एग्जिस्ट हो जाएगा। कोई भी एक काम होगा हमारा। तो सबसे पहले क्या करना है हमें, देखो ट्रिक बता रहा हूं, कोई टीचर नहीं बताता, ध्यान से सुन लो। पहले हमें क्या करना है, फर्स्ट वाले एलिमेंट पे चलना है। इसको क्या बनाना है हमें, वन बनाना है। इसको वन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको टू से डिवाइड करना पड़ेगा। कौन सी रो है, फर्स्ट रो। तो R one goes to R one by two कर दिया हमने सीधा, और कुछ नहीं किया। ऊपर वाली रो को टू से डिवाइड कर दो, टू बाई टू करेंगे वन, ये जीरो, ये माइनस का one by two. Next row same रहेंगी five one zero zero one three.
सेम एज इट इज इस तरफ ऑपरेशन लग जाएगा, वन का हाफ करेंगे one by two, zero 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 one zero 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 one into A. ये काम हो गया या नहीं हो गया? इतना समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना होता है, सेकंड वाले एलिमेंट को हमें क्या चाहिए, ये जीरो बनाना है। जीरो बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट वाली रो को अगर मैं फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो तो ये जीरो बन जाएगा इजिली। कर दो भाई, क्या करना है हमें, आर टू के ऊपर ऑपरेशन लगाना है सेकंड रो पे, R two minus five R one. भाई इतने आसान नहीं होते ऑपरेशन वाले क्वेश्चन, कहीं ये सोचो सर एक बार में समझ में ही नहीं आ रहे, थोड़े कंफ्यूज हो रहे हैं हम तो, दिमाग लग रहा है। भाई दिमाग लगाना पड़ेगा ऑपरेशंस में, मैं बार बार बोल रहा हूं, थोड़ा सा कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, अपना माइंड एक्टिव करना पड़ेगा, तब क्वेश्चन होंगे। यहां पे देखो हमने क्या किया, ऑपरेशन लगाया सेकंड रो पे, तो फर्स्ट और थर्ड फिक्स रहेंगी, one zero minus one by two. इस पे आ जाओ, ये are to की वैल्यू क्या रखेंगे, five minus five of R one की वैल्यू क्या है, वन, तो फाइव माइनस फाइव क्या हो गया, जीरो। यहाँ पे वन माइनस जीरो क्या हो जाएगा, वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो को zero minus of minus five by two, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस का फाइव बाई टू, और ये हमारी रो क्या रहेगी, फिक्स रहेगी, zero one three. Same as it is operation right hand side लगा दो, ये fix one by two zero zero, यहाँ पे ये क्या रहेगा, माइनस का फाइव बाई टू हो जाएगा, ये हमारा वन रहेगा, ये zero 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 one into में ए। इतना काम खत्म। नेक्स्ट ऑपरेशन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या होता है हमारा, जीरो चाहिए, यहाँ पे जीरो ऑलरेडी है, यहाँ भी जीरो चाहिए, ये भी है, यहाँ वन चाहिए, ये भी है, तो इसको जीरो बनाना है। अब हमें इसको जीरो बनाने के लिए कौन सी रो में है ये बच्चों, थर्ड रो में, तो थर्ड रो पे ऑपरेशन लगेगा। क्या लगेगा, R three goes to R three minus R two कर दूं, इसमें से ऊपर वाली रो को सब्ट्रैक्ट कर दूं, बस ये काम करना है और कुछ करना ही नहीं हमें। तो ये वन जीरो माइनस का वन बाई टू फिक्स, हमें ऑपरेशन लगाना आर थ्री पे, तो सेकंड वाली रो भी फिक्स रहेगी, zero one five by two. इस पे आ जाओ, अब इस पे ऑपरेशन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो माइनस जीरो कर, zero minus zero zero, one minus one zero, three minus five by two, तो ये क्या हो जाएगा, one by two is equal to. Same operation right hand side भी लगाते चलेंगे। ये क्या है, one by two zero zero, यहां पे क्या आ जाएगा, माइनस का फाइव बाई टू वन और जीरो, इस पे ऑपरेशन लगाओ, zero minus of minus five by two क्या हो जाएगा, प्लस का फाइव बाई टू, यहां पे माइनस वन हो जाएगा, ये वन इंटू ए। ठीक है, अब इस स्टेप पे आ जाओ। इस स्टेप पे हमें क्या करना है, यहाँ पे जीरो बनाना है। इसको जीरो बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट रो है तो आर वन गोज टू, इसको जीरो कैसे बनाए, इसमें और थर्ड रो को ऐड कर दो, R one plus R three कर दो, बस देखो क्या बनेगा। यहां पे क्या है हमारा, आर वन पे ऑपरेशन लगा रहे, वन प्लस जीरो वन रहेगा, जीरो प्लस जीरो जीरो रहेगा, minus one by two plus one by two zero हो गया, बाकी रो फिक्स।
ये हो गया मेरे पास वैल्यूज आ गई इज इक्वल टू, यहां पे क्या रहेगा हमारा वन बाई टू और फाइव बाई टू कितना हो जाएगा, ये हो गया मेरा सिक्स बाई टू मतलब three, zero minus one minus one और ये वन, फिर माइनस का फाइव बाई टू, वन और zero, five by two minus one और वन इंटू में ए। क्लियर। नेक्स्ट स्टेप चल पे चलते हैं। अब हमें क्या करना है बच्चों, इसको जीरो बनाना है और इसको वन बनाना है। इनमें से अब कोई से को भी पहले कर लो, इसको वन हम इजिली बना सकते हैं, इसको टू से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो R three goes to twice of R three कर दूं तो क्या बन जाएगा, ध्यान से देखो, ऊपर वाली row fix one zero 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 one five by two, इसको टू से मल्टीप्लाई किया तो zero zero two into one by two one बन गया। सेम काम राइट हैंड साइड पे करेंगे, three minus one one minus का फाइव बाई टू वन और जीरो, इसको टू से मल्टीप्लाई किया five minus one minus two और टू इंटू में ए। अब इसको जीरो बनाना रह गया हमारा बस, और कुछ भी नहीं रहा है, बस इस वाले टर्म को जीरो बनाना है। तो इसको जीरो बनाने के लिए हमें क्या करना है, सिंपल सा, ये सेकंड रो है, are to पे operation, R two goes to R two minus five by two times of R three, इसको फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं, बस बन गया कम, one zero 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 one zero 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 one हो गया। राइट हैंड साइड पे आ जाओ, सेम ऑपरेशन लगा देंगे, यहां पे थ्री माइनस वन और वन, यहां पे are to पे ऑपरेशन माइनस का five by two minus five by two of five, तो यहां पे क्या हो जाएगा मेरा माइनस का फिफ्टीन आ जाएगा, यहां पे मेरे पास सिक्स आ जाएगा, यहां पे मेरे पास माइनस का फाइव आ जाएगा, और third row fix five minus two और टू इंटू ए। तो ये जो टर्म आ गई ये आ गई मेरे पास A inverse, this is the answer. इसको नेक्स्ट स्टेप में लिख देना, पेज नहीं है यहाँ पे खत्म हो गया। तो ए इनवर्स क्या आ गया मेरे पास, ये रिजल्ट, बस ये काम करना था। I hope आपको क्लियर हो गया है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। क्यों आया है ये इनवर्स एक बार आपको मैं बता भी दूं। ये क्या है, identity matrix is equal to किसके आ गया, ए इनवर्स इंटू ए। तो ये ए इनवर्स आया है मेरे पास, यहां से हम पिक कर लेते हैं, इसको इस तरफ लेके आएंगे तब भी ये ए इनवर्स हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 भी देखते हैं इसी वीडियो में। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, matrices A and B will be inverse of each other only if. उसने क्या कहा है, अगर मान लो कोई ए मैट्रिक्स है उसका इनवर्स बी है तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अब देखो हमने जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन किए हैं उनके अंदर आपने एक कंसेप्ट सीखा है। अगर मान लो मैं ए ऑफ ए इनवर्स निकालता हूं तो मेरे पास किसके इक्वल आता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के, या फिर जो आपने रिजल्ट यूज किया है A is equal to I of A, यही तो यूज कर रहे हो आप बार बार। इसका मतलब क्या है, ए को इस तरफ लेके आओ, A into A inverse is equal to I के।
यही तो हुआ। अब यहां पे क्या कहा है, ए और बी मैट्रिक्स है, अगर ए का इनवर्स बी है तो इसको अगर मैं इकट्ठा लिखूं तो A into B is equal to किसके आएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के। अगर मान लो बी का इनवर्स ए है, बी का इनवर्स क्या है, ए, तो यहां पे बी इंटू ए लिखूं तो मैं किसके इक्वल आएगा, आई के। और इन दोनों से क्या लिख सकता हूं, इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड से, A of B is equal to B of A is equal to I के। तो हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन। समझ में आ गई बात। अगर मैं मैट्रिक्स और उसका इनवर्स इकट्ठा लिखता हूं तो वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल होगा। यहां पे पहला केस क्या लिया हमने, बी को मान लिया ए का इनवर्स तो ए इंटू बी, दूसरे केस में ए को बी का इनवर्स माना तो B into A is equal to हमेशा किसके होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के। तो ऑप्शन डी क्या हो गया मेरा, करेक्ट ऑप्शन। क्लियर है क्वेश्चन। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आपका अपना चैनल है Nexa Classes, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। Thank you students for watching Nexa Classes video.